हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो सबसे अवेटेड टॉपिक आ चुका है बेटा, mirror Numerical की जहर ट्रिक लेके आया हूं, सारा कुछ लेके आया हूं। कितना भी वीक बच्चा हो सबके दिमाग में डाल दूंगा Numerical, यानी कि मिरर की Numerical सब कुछ कराने वाला हूं। आप क्लास टेंथ के, आप क्लास ट्वेल्थ के हैं, किसी भी क्लास के हो, तो सबसे वीक सबसे एवरेज बच्चा क्यों ना, सारे सारे बच्चों को मैंने आज मैं क्या करूंगा, मिरर के फॉर्मूले, मिरर के जो क्वेश्चन होंगे लगाने के के अंदर यानी कि एक कला डाल दूंगा। केवल आपको क्या करना है यानी कि बेटा स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक वीडियो वॉच करना है, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है यानी कि आप जिसको लगा ना पाए, सब कुछ बता दूंगा। मिरर के जब हम क्वेश्चन से लगाते हैं बेटा तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है चिन्ह लेने की, चिन्ह यानी कि साइन, किसके साथ में प्लस लगाएं किसके साथ में माइनस लगाएं, सब कुछ मैंने बताया काफी ब्रीफ, यानी सब कुछ यानी काफी विस्तार से बताया, सब कुछ आपको समझ में आएगा। बस आपसे मैं ये रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो के चार पांच मिनट में अगर आप देखते हैं तो आपको ये लगे कि ये तो मुझे आता है, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो के लास्ट तक जाएं, ऐसी बहुत सारी बातें होंगी। आप क्लास टेन पढ़ते हैं, आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हैं, वीडियो के लास्ट तक जाएंगे तो ऐसी कई सारी बातें होंगी, आप लोगों को वाओ समथिंग न्यू, आपको बहुत ऐसी चीजें मिलेगी। बस मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो की स्टार्टिंग में आ गए हो तो चार पांच मिनट देखने के बाद वीडियो स्किप मत करो, वीडियो के लास्ट तक जाओ, पूरा वीडियो देखो, तब आपको समझ में आएगा यस यार आपको सारे आंसर क्लियर हो गए, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं जो आप कर ना पाओ, मेरे का क्वेश्चन आ गया। तो चलिए जो मैं कह रहा हूं चैलेंज आपको कर रहा हूं, आप भूल के दिखा दीजिए। मैं कहता हूं आप भूल के दिखा दिए कि यानी कि आप मिरर के फॉर्मूला भूल के मुझे दिखा दिए कि मैं यानी आप भूल जाएंगे। चैलेंज करता हूं, पढ़ा देंगे तो आप भूल नहीं पाएंगे, भूलना मुश्किल हो जाएगा। तो चलिए इसी बात से बेटा हम लोग क्या करते हैं, शुरू करते हैं। और आपके प्रैक्टिस के लिए लास्ट में मैंने दो चार क्वेश्चन इंसर्ट के लिए वो भी करा दूंगा, सब कुछ करा दूंगा। बस मैं आपसे केवल ये स्टार्टिंग में आ गए हो तो वीडियो के लास्ट तक जाना, वीडियो के लास्ट तक जाओगे उसके बाद आपको कभी भी फ्यूचर में किसी भी वीडियो, किसी भी टीचर, किसी फ्रेंड के सामने कहना नहीं पड़ेगा मेरे मिरर के फॉर्मूले नहीं आते एग्जाम पास, यानी मिरर के Numerical नहीं आते एग्जाम पास आके सब कुछ आप कर पाओगे। तो चलिए बेटा इसी तहलके वाली बात से, एनर्जी बहुत हाई है, इसी तहलके वाली बात से हम शुरू करते हैं। आज सब कुछ मैं करा दूंगा, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है मिरर की यानी पढ़ने के बाद जो आप कर ना पाओ। शुरू किया जाए, एनर्जी हाई है आपकी, यस मेरी एनर्जी काफी हाई, आपकी भी एनर्जी हाई होनी चाहिए, सब कुछ करा दूंगा, मजा आ जाएगा। चलिए बेटा हम स्टार्ट करते हैं। तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, जितनी बातें बताने जा रहा हूं सबसे पहले बेसिक कराऊंगा, कुछ सब कुछ कराऊंगा। फिर मैं चाहूंगा आप कॉपी पे लेके कहीं कॉर्नर बैठ जा, सब कुछ कराने जा रहा हूं। अब मजे लीजिए, अब मैं आपको कराने जा रहा हूं, ध्यान से देखना जो बातें बोलना जा रहा हूं, जो जिसको कुछ भी नहीं आता, एबीसीडी नहीं आती Numerical, मिरर के Numerical की, वो आराम से नोट्स बनाए, एक एक जो बात कहता हूं हाईलाइटर लगा के लिखता रहे, और सारी बातें सीखने के बाद इस बातों को हम क्वेश्चन पे अप्लाई करें, क्वेश्चन घट यानी कट से लग के आपको आंसर दे दिया। सब कुछ मैं बताऊंगा, सब कुछ सारे डाउट क्लियर कर दूंगा, लेकिन वीडियो की स्टार्टिंग में आ गए तो लास्ट तक देख के जाना, एक एक क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन आप कर पाओगे, डिफिकल्ट से डिफिकल्ट, एवरेज से एवरेज क्वेश्चन, सारा क्वेश्चन यानी आप क्या करें यानी कर लेंगे। आइए मजे करते हैं, आइए हम लोग सीखते हैं। जिंदगी सीखने के लिए बनी बेटा, जितना सीख डालो उतना ही कम है। आइए हम मजे करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये लिखा है mirror Numerical लगाने की जहर ट्रिक। बेटा ऐसे ट्रिक बताऊंगा कि पूरे यूट्यूब पे इतना आसान तरीके से कोई नहीं बता पाया होगा। मैं सबको सबसे आसान तरीका आपको यानी कि करके दिखाऊंगा, मजा ही आ जाएगा आपको। शुरू किया जाए, चलिए आइए।
बेटा सबसे पहले ध्यान से सुनो, सबसे बेसिक मैंने क्या कहा, मैं आपको तो बेसिक से एडवांस की तरफ ले चलूंगा ना, सबसे बेसिक कुछ भी नहीं पता, यहां शुरू करो, यहां शुरू करो, जीरो शुरू करो। क्या ध्यान देखिए बेटा, सबसे पहले नोट पॉइंट लगा लीजिए मिरर के Numerical के लिए। क्या लगा लीजिए, मेरे साथ शुरू कर दीजिए कि ऑल द डिस्टेंस लगाइए, शुरू कर दीजिए, all the distance in mirror, in mirror are measured, measured from, from, measured from the pole. सबसे पहला टॉपिक लगाइए बेटा, सबसे पहला क्वेश्चन हम अपने पास लगा लीजिए। क्या लगा लीजिए, आ चुका है फील्ड में। सबसे पहला क्वेश्चन आप क्या लगा लीजिए, सबसे पहला यानी कि क्वेश्चन ये अपने नोट कॉपी लगा लीजिए कि बेटा यानी कि जब कभी मिरर में हम डिस्टेंस नापने की बात करेंगे ना, तो मिरर में सारी की सारी जो डिस्टेंस होती है मेरे बेटे, सारी की सारी जो डिस्टेंस होती है भैया, ऑल द डिस्टेंस, जितनी की जितनी डिस्टेंस होती है मिरर में क्या होती है बेटा, कहां से नापी जाती है, पोल से नापी जाती है। अब पोल क्या होता है, ये वाला पॉइंट क्या कहलाता है आपका, पोल कहलाता है। यानी क्या कहलाता है बेटा, पोल कहलाता है ये वाला पॉइंट। यानी आप क्या करेंगे, जब कभी भी डिस्टेंस नापने की बात आएगी, दूरी नापने की बात आए, चाहे जो दूरी हो, तो आप वो दूरी हमेशा इस पॉइंट से नापेंगे। यानी या तो इस पॉइंट से इधर जाएंगे, या तो इधर जाएंगे, तो ऊपर जाएंगे, तो नीचे जाएंगे। तो एक यानी कि मिरर में सारी की सारी दूरी हम कहां से लेते हैं बेटा, पोल से लेते हैं। किसी कोई दिक्कत, किसी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे सुनो बेटा, मान लेते हैं कि अगर ये मेरा पोल है, तो ऐसा मानते हैं, वैसे इसकी इमेज यहां नहीं बनेगी, हम कुछ समय के लिए मान लेते हैं, आप समझिए कुछ चीजें मान रहा हूं केवल आपको समझाने के लिए। मान लीजिए ये मेरे पास क्या है, मैं ब्लैक कलर यूज करूंगा, ध्यान से देखो सब कुछ समझ में आएगा बेटा। ये मान लीजिए मेरे लिए ऑब्जेक्ट है और हम मान लेते हैं कि इस ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो यहां बनी है। ऐसा मान रहे हैं, ऐसा होगा नहीं, क्योंकि इमेज फॉर्मेशन मैंने आपको अच्छे से बताया, सबको समझाया कि इमेज यहां नहीं बनेगी, मैं केवल मान रहा हूं। देखिए तो ये ऑब्जेक्ट है और ये मान लीजिए इसकी क्या है, इमेज है। अब बेटा मैं ये कहता हूं, मैं क्या कहता हूं कि मैं ये कहता हूं कि जो ऑब्जेक्ट है इसकी दूरी नापो इस समय। तो मैंने क्या कहा, जितनी भी दूरियां हैं, जितनी भी डिस्टेंस है, जितनी भी हाइट है, किसी भी चीज को कहां से नापी जाएंगे बेटा, वो कहां से नापी जाएंगे बेटा, वो कहां से नापी जाएंगे, पोल से नापी जाएंगी। तो इस ऑब्जेक्ट को अगर नापना है, इस ऑब्जेक्ट को क्या कहता है बेटा, यानी कि नापना है, तो क्या करना है हमें, यानी यहां से यहां आना पड़ेगा, यानी पोल से इधर आना पड़ेगा, यानी यहां से हम थोड़ा डॉटेड लाइन खींचेंगे और यहां से ऐसे आएंगे, यानी ये डिस्टेंस कहलाएगी बेटा हमारे पास में क्या, क्या कहलाएगी, पी से लेकर के ऑब्जेक्ट तक की डिस्टेंस कहलाएगी। और बेटा इसको सिंबल में हम यूज करते हैं बेटा यू, क्या यूज करते हैं, यू, मतलब व्हाट इज द यू। कोई पूछे यू क्या है बेटा, तो आप क्या बताओगे, पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक की दूरी, हिंदी में ध्रुव से लेकर के वस्तु तक की दूरी है। और इसको हम लोग बोलते हैं बेटा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बोलते हैं, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बोलते हैं। इतनी बात समझ में आई नहीं आई? इतनी बात समझ में नहीं आई। यानी पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक के डिस्टेंस को यू बुलाते हो। यू होता क्या है बेटा? ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होता है। हिंदी में बोलते हैं बेटा वस्तु की दूरी। वस्तु की दूरी कहां से बेटा? पोल से है। और बेटा ये जो दूरी हमारे पास होती है, ये दूरी यानी पोल से लेकर के, भाई ये हमारे पास क्या है, पोल को ऐसे रेफरेंस बना लिया करो भाई, ये सब ये सी डॉटेड लाइन पे पोल है भाई, पोल को आप पैरेलली ऐसे लेकर चले जाओ कि पोल है, तो यहां से भाई यहाँ पोल तो ऐसे आप समझ लीजिए, ये भी यानी कि वो डिस्टेंस पैरेलल ऐसे उठा लीजिए, तो यहां से लेकर के ये दूरी इमेज की दूरी हो जाएगी, यानी पोल से लेकर के ये इमेज की दूरी है। इसको दिखाते किससे बेटा, हम वी से दिखाते हैं। किससे दिखाते हैं? वी। तो वी हमारे लिए क्या हो जा-, हो जाएगा बेटा, यहां से लेकर के यहां तक की दूरी, यानी एक प्रकार की ये क्या है बेटा, इमेज डिस्टेंस है, इमेज डिस्टेंस है, डिस्टेंस। लेकिन मैं फिर आपसे कहता हूं ये इमेज डिस्टेंस कहां से है बेटा, पोल से है। कहां से बेटा, पोल से, पोल से यानी कि इमेज तक की दूरी है। बहुत बढ़िया। अब आगे सुनो बेटा, इतनी बात समझ में आ गई, इतनी बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया। अच्छा ध्यान से देखो तो बेटा, what is this, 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 this समझ में आता होगा आपको, ये फोकस है, तो यानी फोकस भी कहां से नापा जाएगा, पोल से नापा जाएगा, यानी ये दूरी कहलाएगी स्मॉल एफ, इसको कह लो, ये हमारे पास क्या कहलाएगी, स्मॉल एफ क्या कहलाएगा, that is focal length, that is focal length, that is what, that is focal length, this is nothing, this is a focal, focal length, यानी ये क्या है, फोकल लेंथ है। लेकिन बहुत जरूरी है बात लिखना, कहां से है, from the pole, from the pole, from the क्या है बेटा, पोल, यानी ये भी क्या है, पोल तक की, यानी कि, यानी कि पोल से इसकी यानी कि दूरी है। इतनी बातें समझ में, इसमें किसी को डाउट नहीं, इतनी बातें समझ में आती हैं, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं, बस ठीक है। अगर इतनी बात समझ में आ गई, मैंने क्या बताया कि पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट तक की दूरी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहलाएगी, पोल से लेकर इमेज तक की दूरी को इमेज डिस्टेंस बोलेंगे बेटा, और पोल से लेकर के फोकस तक की दूरी क्या बोलेंगे, फोकल लेंथ बोलेंगे, नहीं फोकस दूरी बोलेंगे। इतनी बातें समझ में आ गई। चलिए अगली बात बताने जा रहे हैं, अगली चीज सिखाने जा रहे हैं, पहले सीख लो, पहले सीख लो मैं क्या बता रहा हूं, तब हम numerical में चलेंगे, बहुत मजा आ जाएगा, सब कुछ समझ में आएगा। लेकिन बात आप यानी सब चीज नोट करते रहो। ऑब्जेक्ट क्या होता है, जिसको अभी भी क्लैरिटी ना हो, हिंदी बोलते हैं बिंब या फिर वस्तु बोलते हैं। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है इस यानी कि दर्पण में हम जो भी ऑब्जेक्ट को देखना चाहते हैं, यानी जो भी चीज देखना चाहते हैं, उस चीज को, उस पदार्थ को हम लोग बोल रहे हैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट। और उसकी जो यहाँ फोटो बनेगी उसको फोटो क्या बोल रहे हैं हम लोग, इमेज बोल रहे हैं, प्रतिबिंब बोल रहे हैं। बहुत क्लैरिटी आ रही होगी दिमाग में। अब आगे आइए बेटा, अब अगला जो क्वेश्चन बेटा हमारे पास है वो क्वेश्चन है साइन कन्वेंशन। साइन कन्वेंशन का मतलब होता है, मैंने स्टार्टिंग की वीडियो में जब इंट्रोडक्टरी वीडियो बना रहा था शुरुआत में मैं बोल रहा था, तो मैंने कहा सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम होती है बच्चों को, वो प्रॉब्लम होती है numerical जब लगाते हैं हम लोग मिरर चैप्टर के, तो इसमें चिन्ह वाली प्रॉब्लम सबसे ज्यादा होती है कि कहाँ प्लस लें, कहाँ माइनस लें, किसको प्लस के साथ लिखें, किसको माइनस के साथ लिखें। तो उसके लिए जो मैं बोलने जा रहा हूँ ये हंड्रेड परसेंट यानी अप्लीकेबल रूल है, ये आप पकड़ लीजिए, इससे कभी आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट सही होगा। ध्यान से सुनिए मैं क्या बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिए मैं क्या बताने जा रहा हूं, ध्यान से देखो बेटा, ध्यान से देखो मैं क्या बोल रहा हूं बेटा, देखिए ध्यान से, ये मेरे पास क्या है, पोल है, ध्यान देखो ये क्या है, पोल है।
अगर कभी भी आप दूरियां, I repeat I repeat I repeat, कभी भी अगर आप दूरी, मान लीजिए ये मेरे पास क्या है बेटा, इमेज है, ये क्या है बेटा मेरे पास इमेज है, और ये क्या है ऑब्जेक्ट है, ऐसा मान रहे हैं समझाने के लिए। अच्छा मान लीजिए आप क्या कर रहे हैं बेटा, भाई यहां से अगर इमेज नापने जाएंगे तो अगर जब कभी बेटा कोई भी दूरी आप पोल से इधर नापने जाएंगे, ये क्या हो जाएगा, ये एक प्रकार का राइट साइड हो जाएगा। राइट साइड क्या हो जाएगा बेटा, राइट साइड हो जाएगा। राइट यानी कि हमारे पास दायां पक्ष, तो यानी कि दा इधर नापने जाएंगे, दाएं पक्ष में नापने जाएंगे तो वो दूरी हमेशा पॉजिटिव होगी। तहलका मचाओ, तहलका मचाओ, क्या बता रहे हैं, तो बता ये रहे मार्कर गिरेगा, एनर्जी बहुत है बेटा। क्या बता ये रहे हैं कि इस मिरर के अगर हम पोल से इधर की दूरी नापने जाएंगे, पोल से इधर की दूरी नापने जाएंगे तो वो दूरी हमेशा कैसी ली जाएगी, पॉजिटिव। इधर कैसी ली जाएगी, पॉजिटिव। अब पोल से अगर हम इधर नापने आएंगे, पॉजिटिव मतलब कि धनात्मक यानी प्लस ली जाएगी, क्या ली जाएगी, प्लस ली जाएगी, चाहे जो हो। तो यहां पे जैसे इमेज डिस्टेंस होती है हमारे पास क्या हो, वी, तो इस कंडीशन पे वी क्या लिया जाएगा बेटा, जैसे वी की वैल्यू मान लो यहां पे लिखा होता पांच, तो हम माइनस इधर क्या लेते हैं प्लस, यानी हम क्या लेंगे यहां पे वी का मान लेंगे प्लस पांच। बात समझ में आ रही नहीं आ रही मैं क्या बोल रहा हूं? अभी इसको जब हम क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे तब मजा आएगा, ध्यान सुनते रहो। अब इस पोल से जो ऑब्जेक्ट की दूरी होगी, पोल से बेटा ऑब्जेक्ट की दूरी, यानी कि अब जब कभी पोल से हम इधर की दूरियां नापने जाएंगे, इधर से दूरियां, तो पोल से, अब पोल हमने कहा यहां पे है तो आप ऐसे डाटेड लाइन समझ लिया करो, ऊपर भी और नीचे भी ऐसे डाटेड लाइन अपने पोल से यानी खींच लिया करो, पोल को फाड़ते हुए। तो जब कभी हम इधर की दूरियां नापने जाएंगे बेटा, इधर की दूरी यानी उल्टी दिशा की दूरियां नापने जाएंगे, यानी इधर नापने जाएंगे, इधर वाली सारी पॉजिटिव और इधर वाली क्या होंगी बेटा, सारी निगेटिव हो जाएंगी, माइनस में ली जाएंगी, मतलब कि वो क्या होगी, ऋणात्मक होगी। यानी कि अगर देखो ध्यान से, ये पोल से लेकर के ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है, यानी यहां से लेकर ये क्या है बेटा, अगर यू है तो मैं यू नहीं लिखूंगा, मैं यू नहीं लिखूंगा, इसको मैं क्या लिखना पसंद करूंगा, अगर मान लेते यू का मान पांच आया है तो यू का मान पांच नहीं लिखेंगे, इसको माइनस पांच लिखेंगे, क्योंकि ये क्या है, इस ये इसको नापने के लिए हमें मिरर से इधर आना पड़ेगा। Are you getting my point, are you getting my point? तो अगर मिरर यानी कि जो ध्रुव है यानी जो पोल है, पोल से इधर की जितनी दूरियां नापेंगे उसको प्लस में लेंगे, पोल से पहले की जितनी दूरियां नापेंगे उसको माइनस में लेंगे। ये दोनों बात क्लियर है, ये दोनों बात क्लियर है, बहुत सुंदर बात है। अब मैं कलर चेंज कर लेता हूं, ध्यान सुनना, दो नियम और बचे उसको भी ध्यान सुनो बेटा। ये कौन सी लाइन होती है, कलर चेंज करके बताने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान सुनो। मैं चाहता हूं कि कमजोर से कमजोर, एवरेज से एवरेज विद्यार्थी इस चीज को समझे, वो भी अपनी पढ़ाई मन लगाए, वो भी अपने माँ बाप का यानी कि सपना पूरा करे। ध्यान सुनो क्या बता रहा हूं, पढ़ाई की वजह से, किसी चीज को ना समझने की वजह से आप पढ़ाई नहीं छोड़ सकते। ये मैंने बीड़ा उठा लिया है क्या, ये बेटा लाइन जो काली वाली लाइन, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं। अब प्रिंसिपल एक्सिस मतलब कि बेटा मुख्य अक्ष बोलते हैं। अब ध्यान दो, मुख्य अक्ष के ऊपर की जितनी दूरियां हैं, ये जैसे मुख्य अक्ष हो गई तो इसके ऊपर की जितनी दूरियां हैं वो दूरियां भी प्लस में ली जाएंगी। मैंने क्या बताया, मुख्य अक्ष के ऊपर वाली दूरियां क्या ली जाएंगी, हमेशा प्लस में ली जाएंगी, यानी धनात्मक होगी, यानी प्लस में ली जाएंगी। और ये जो हमारे पास में मुख्य अक्ष के नीचे की दूरियां हैं, आप साथ में लिखते चले गए, सब इसमें बेटा मिक्स होता चला जा रहा है, आप साथ में लिखेंगे।
और नीचे वाली दूरियां क्या ली जाएंगी बेटा, माइनस में ली जाएंगी, यानी वो वैल्यू क्या होंगी, ऋणात्मक होंगी। चार नियम पकड़ लीजिए, मैंने क्या बताया, अगर कोई मिरर है, अगर कोई मिरर है तो अगर यानी ये पोल हमारे पास है तो इधर जाओगे तो क्या लोगे जरा बताओ, माइनस लोगे। इधर जाओगे तो क्या लोगे, माइनस लोगे। इधर क्या जाओगे, इधर क्या जाओगे तो बेटा हमारे पास क्या लोगे, माइनस लोगे। और इधर जाओगे तो बेटा हमेशा क्या होगी, प्लस होगी। और इस लाइन के ऊपर जाओगे तो बेटा क्या लेना पड़ेगा, प्लस। और इस लाइन के नीचे आओगे तो क्या लेना पड़ेगा, माइनस। समझ में आ गया? इधर जाओगे तो प्लस, उधर जाओगे तो ऑब्जेक्ट हमेशा निगेटिव होता है, इसलिए उधर जाओगे तो हमारे पास क्या होगा, ऑब्जेक्ट यहाँ रखोगे निगेटिव हमेशा आएगा, तो उधर जाओगे तो हमारे पास क्या है, यानी कि माइनस लेना है। इस पोल से उधर वाली दूरी क्या लेना है, माइनस। और इस लाइन के ऊपर वाली दूरी क्या लेना है, प्लस। और इस लाइन के नीचे वाली दूरी क्या लेना है बेटा, माइनस। ये नियम अगर आपको समझ में आ गया, लाइन के ऊपर वाला प्लस और इस लाइन के नीचे वाला क्या लेना है, लाइन के नीचे आगे क्या लेना है, माइनस लेना है, ऊपर वाला प्लस नीचे वाला माइनस। इतनी बातें क्लियर हुई, इतनी बातें क्लियर हुई। अगर इतनी बातें क्लियर हुई तो जो और दो चार बातें में समझानी है, उसके बाद हम जब क्वेश्चन लगाएं तो मजा आ जाएगा। इसका जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, ले ले स्क्रीनशॉट। चलिए आगे बढ़ते आगे बढ़ते आगे बढ़ते, बहुत चीजें आपके लिए लेके आए हैं बेटा। एक छोटा सा टॉपिक हमें यहाँ पे समझना होगा Numerical लगाने के लिए। आप स्किप मत करिए, मैंने क्या कहा, थोड़ा सा आज अपना समय दीजिए। सब कुछ आप यानी कि रील में समय गवा देते, एमबी गवा देती, आज आप थोड़ा कंटेंट के लिए यानी कि अपने यानी कि एमबी गवाइए। थोड़ा सा नया टॉपिक सीख लीजिए, magnification क्या छोटा सा टॉपिक है। उसके बाद बेटा हम लोग क्या करेंगे, और दो चार बातें मैं पीडीएफ बना के लाया हूं, ऐसा ट्रिक बताऊंगा सब कुछ दिमाग में समझ में आएगा, सब कुछ आपको मैं समझा दूंगा, Numerical की कभी दिक्कत नहीं होगी। पर थोड़ा सा समय मैं आपको मांग रहा हूं, समय देंगे तभी मजा आएगा बेटा। क्या बताने जा रहा हूं ध्यान देखो। एक अगला टॉपिक है बेटा magnification. बेटा हिंदी वाले बच्चों को मैं कैसे बोल सकता हूं, इसको बोलते हैं हम लोग बेटा हिंदी में aavardhan. Aavardhan क्या है बेटा, aavardhan क्या है? जैसे यहां पे मैंने इमेज ऑलरेडी बना लिया, जिससे आपका टाइम मैं वेस्ट ना करूं, टाइम ही सब कुछ है। जैसे मान लीजिए ये वाले मैंने इमेज फॉर्मेशन यानी चित्र बनवा रखे हैं कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट यानी सी पे रखा, यानी ये वाला सी पॉइंट है, अगर कोई भी ऑब्जेक्ट सी पे रखा तो उसकी इमेज सी पर ही बनती है। तो aavardhan क्या होता है, जरा सोच के देखो, हमारे पास aavardhan यानी एक क्या ऐसा सिस्टम नहीं होना चाहिए जो हमें ये बता पाए। मैं रोज बोल रहा हूं aavardhan क्या है, मैं उसकी कहानी बता रहा हूं। क्या एक ऐसा सिस्टम मेरे पास नहीं होना चाहिए जिससे हम ये पता कर पाए कि किसी भी ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनी है, ध्यान सुनो, किसी भी ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनी है वो इमेज ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में कितने गुना, वर्ड बोल रहा हूं गुना, अंग्रेजी में बोलते हैं टाइम्स, कितने टाइम्स यानी कि वो क्या है, मैग्नीफाइड है, कितने टाइम्स यानी क्या है वो मैग्नीफाइड, हिंदी में बोले कितने गुना वो बड़ी है या फिर कितने गुना छोटी है, इसी चीज को बताता है यानी कौन, aavardhan। What is aavardhan, what is magnification? Magnification में ये बताता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट की जो इमेज बनी है वो इमेज ऑब्जेक्ट की तुलना में कितने गुना बड़ी यानी कितने टाइम्स मैग्नीफाइड है या फिर कितने गुना यानी क्या है वो यानी कि मैग्नीफाइड मतलब कि छोटी हो गई है, थोड़ा छोटी हो गई ऑब्जेक्ट कंपैरिजन में। इसी चीज को बताने के लिए क्या वर्ड हम यूज करते हैं बेटा, magnification. क्या यूज करते हैं, magnification, जो मैं बता रहा था।
और अब ये magnification का एक यानी कि फॉर्मूला भी होता है, और फॉर्मूला बेटा आज मैं आपको ये भी बताऊंगा, बता दूं आप में से कोई बता पाएगा जितने भी देख रहे हो कि एम का फॉर्मूला अगर आपने कहीं पर रखा है माइनस we upon you, कोई बता पाएगा आप में से? कमेंट करके बताओ, कोई बता पाए कि एम के फॉर्मूले में यहाँ पे माइनस क्यों लगा है, माइनस क्यों लगा है, कोई बता पाएगा? तब तक अगर बता पाओ तो बताओ, अदरवाइज मैं आपको याद बताने जा रहा हूं सीक्रेट कि जो magnification का फॉर्मूला होता है वहां माइनस क्यों लगा होता है। सब कुछ मैंने क्या बताया, मजे कर दूंगा आपके, समय चाहता हूं मैं आपका, आपका मैं समय चाहता हूं, समय दे दिया तो मैं आपको सबसे बड़ा कंटेंट दे दूंगा, सबसे अच्छी बड़ी चीज सिखा दूंगा। तो ये तो magnification का बात आ गई कि magnification बताता है कि कोई भी इमेज ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में कितने गुना छोटी है फिर कितने गुना क्या है, बड़ी है। अब बात आती है बेटा इसको निकालेंगे कैसे, ये magnification मैथमेटिकली, ये तो आगे थ्योरी कि सर आपकी जो इमेज है ऑब्जेक्ट से कितना गुना बड़ी बनी या फिर कितने गुना छोटी बनी, इसको बोलते हैं magnification. इसको निकालने का क्या तरीका है, इसको फाइंड आउट कैसे करेंगे, है ना तरीका यार, सबका तरीका है। आगे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, कैसे निकालेंगे इसको, लिखा है the ratio of length of image. ये कह रहा है कि रेशियो, magnification को हम किससे दिखाते हैं बेटा, magnification को स्मॉल एम से दिखाते हैं। तो ये क्या कह रहा है कि ratio of length of image, यानी कि ये क्या है बेटा, लेंथ ऑफ, सॉरी लेंथ नहीं, यहाँ पे हाइट लिखा है, यानी हाइट ऑफ इमेज, लेंथ भी ले सकते हैं, लेंथ मतलब डिस्टेंस होता है, एक डिस्टेंस वाला फॉर्मूला होता है, एक हाइट वाला फॉर्मूला होता है, दोनों बताऊंगा, दोनों बताऊंगा, सही बोल रहा था मैं, गलत नहीं बोला था। यानी कि मैं क्या बोल रहा था, मैं ये बोल रहा था कि ये ratio of height of image, ratio मतलब क्या होता है, बटे, इसी चीज को मैथ में लिखते चलें, मैथ में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, द, यानी क्या हो जाएगा, ratio of height of image, यानी ऊपर क्या लिख लेंगे बेटा हम, H E I G H T, G H T, spelling सही कर लेना, जी एच टी, यानी हाइट ऑफ, ऊपर क्या लिखा बेटा हमारे पास image, height of image upon में बेटा हमारे पास क्या लिखा, to the height of the object, यानी कि H E I G H T, height of object, क्या हो जाएगा, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। कह रहा कि बेटा ये क्या है, magnification एक प्रकार का रेशियो है, रेशियो मतलब ऊपर नीचे यानी बटे, यानी ये क्या है प्रकार का रेशियो, यानी ऊपर नीचे बटे रहेगा, किसका किसका, हाइट ऑफ इमेज का और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट का। हाइट ऑफ इमेज और height of, height of object का क्या है, रेशियो है बेटा, क्या, magnification, बस यही लिखा है। मैथमेटिकली हम लोग क्या करेंगे, हमेशा magnification इस तरीके से निकालेंगे, यानी height of image upon height of object से हम लोग क्या करेंगे, magnification निकालेंगे। Are you getting my point, are you getting my point. ये हो गई मैथ का तरीका, यानी मैथ में हम लोग क्या करेंगे, अपना जो magnification इस तरीके से निकालेंगे। आगे सुनो, आगे सुनो, आगे सुनो। अब जो बेटा हाइट ऑफ इमेज है, इसके लिए हम क्या करेंगे, चैप्टर में जो सिंबल यूज करेंगे वो यूज करेंगे कैपिटल I. क्या यूज करेंगे, जो हाइट ऑफ इमेज है, हाइट ऑफ इमेज जो हमारे पास है, हाइट ऑफ इमेज क्या है बेटा, मान लीजिए कि हमारे पास में ये ऑब्जेक्ट है और मान लीजिए इसकी इमेज हमारे पास में मान लेते हैं कि यहां पे ये बनी, तो यहां से लेकर के आपको दिख रहा है मैं क्या बोल रहा हूं, आपको सुनाई पड़ा क्या बोल रहा हूं, यानी यहां से लेकर के कलर क्यों नहीं चेंज हो रहा भाई, कलर क्यों नहीं चेंज हो रहा है बेटा हमारे पास, यानी यहां से लेकर के ये दूरी हमारे पास क्या है, इसी को बोलते हैं बेटा हम हाइट ऑफ यानी कि इमेज, और इसको बोलते हैं हम लोग हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। तो हाइट ऑफ इमेज को हम दिखाएंगे आई से, और हाइट ऑफ जो ऑब्जेक्ट इसको किससे दिखाएंगे हम कैपिटल ओ से दिखाएंगे, ये मैं बोल रहा हूं। तो इसको मैं दिखाऊंगा आई से और इसको मैं दिखाऊं किससे बेटा ओ से। तो फॉर्मूला हमारे पास क्या हो जाएगा बेटा M equal to I अपान का ओ, कितना हो जाएगा M equal to I अपान का ओ। यहां तक किसी को प्रॉब्लम है, यहां तक किसी को प्रॉब्लम है, यहां तक किसी को प्रॉब्लम है, ये मैं बटा, मिटा दूं, ये मैं मिटा दूं, लिखा रहने देगा। अब मैं बताऊंगा आपको माइनस क्यों लगाते हैं, उससे पहले एक चीज और है। अब बेटा ये जो magnification है ना, इसका एक फॉर्मूला हम ऐसे भी बना सकते हैं। ये तो हाइट के लिए हो गया, एक ऐसे बना सकते हो, मान लो कि इसकी इमेज, इसकी ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, तो यानी कि एक बना सकते हो कि यानी पोल से लेकर के जो हमारे पास यानी डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट है हमारे पास, ये डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट हो जाएगा, यानी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा इमेज डिस्टेंस। तो इसका एक फॉर्मूला और बन सकता है, यानी क्या हमारे पास में ऊपर रहेगा इमेज, नीचे रहेगा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट की तुलना में इमेज कितने गुना बड़ी यानी कि छोटी, ऑब्जेक्ट नीचे रहेगा, इमेज क्या रहेगा ऊपर रहेगा, यानी आई अपान ओ। तो इसका एक फॉर्मूला तो हाइट के लिए हो गया भाई, एक तो हाइट के लिए हो गया, हाइट कितनी बड़ी गुना यानी कि, यानी कि इमेज कितना हमारे पास ऑब्जेक्ट से कितने गुना हाइट में बड़ी है। एक डिस्टेंस वाला भी तो फॉर्मूला हो सकता है कि आपकी इमेज यहां से डिस्टेंस वाइज ऑब्जेक्ट से कितने गुना डिस्टेंस पे जाके बड़ी बन रही है। तो एक फॉर्मूला हमारे पास क्या हो जाएगा बेटा, यानी कि डिस्टेंस, ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो, डिस्टेंस ऑफ, ये ऑफ लिखा है, distance of, distance of image, distance of image कहां से बेटा, कहां से, पोल से, अपान में डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, ऐसा लिख सकते हैं मैं, डिस्टेंस ऑफ यानी कि क्या हो जाएगा ऑब्जेक्ट, ऐसा मैं लिख सकता हूं, ऐसा मैं लिख सकता हूं, ऐसा मैं लिख सकता हूं, हाँ मैं बिल्कुल ऐसा लिख सकता हूं जैसा मैंने लिखा, ऐसा लिख सकते हैं। यानी एम का एक फॉर्मूला हम और लिख सकते हैं, यहां से भी परिभाषा बना सकते हो, बटे क्या बोलते हैं ऊपर नीचे ratio, ratio of distance of image upon distance of object, यानी जो इमेज बेटा हमारे पास ऊपर इमेज रहेगा नीचे ऑब्जेक्ट रहेगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट की तुलना में इमेज निकालते हैं, ऑब्जेक्ट की तुलना में क्या निकालते हैं इमेज निकालते हैं। तो यानी कि distance of image, distance, distance of image, distance of image क्या हो जाएगी बेटा हमारे पास यू वी होती है, पहले बता चुके हैं। और डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट क्या होता है बेटा हमारे पास में यू होता है, क्या होता है ऑब्जेक्ट क्या होता है वी, यू होता है। तो डिस्टेंस ऑफ इमेज इसको कैसे दिखाते हैं हम लोग बेटा, इमेज यानी कि वी, और distance of object, distance of object यानी कि ये, यानी कि हमारे पास क्या हो जाएगी यानी कि यू, डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट यानी कि हमारे पास कितना हो जाएगा यू। तो एम का एक नया फॉर्मूला हमारे पास क्या आ जाएगा एम इक्वल टू यहां पर हो जाएगा बेटा वी यानी कि इमेज डिस्टेंस, इसको शॉर्टकट में इमेज डिस्टेंस बोल सकते हो, और नीचे क्या बेटा यू, यू मतलब क्या है हमारे पास में यानी कि यू क्या है ऑब्जेक्ट का क्या है बेटा ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है, यानी कि इसको हम लिख लेंगे यू, ये वी ये यू। और अब सब किताब में देखोगे तो बेटा यहां पे क्या लगा है माइनस, अगले पेज में यही बताएंगे माइनस क्यों लगा, लेकिन उससे पहले धैर्यपूर्वक देख लो, ये भी m का मान है, ये भी m का मान है, magnification. अब देखो ये भी m के बराबर, ये भी m के बराबर, तो दोनों को साथ में लिखेंगे तो m इक्वल टू, ये पहले लिख लो चाहे ये पहले लिख लो, पहले ये लिखेंगे तो यानी मान लो आई अपान ओ, अब ये भी m के बराबर साथ में लिख लेंगे यानी कि माइनस का वी अपान का u। This is nothing, this is the magnification, this is nothing, this is the magnification, this is nothing, this is the magnification, this is the magnification. अगले पेज में आपको बताऊंगा ये माइनस क्यों लगा होता है, यहाँ पे magnification की पहली पूरी बातें कर लेते हैं। और क्या है बेटा, अगर कोई बोटे, कोई आपसे पूछता है बेटा कि जो एम है, एम मतलब magnification, इसकी यूनिट क्या होगी, इसकी यूनिट क्या होगी, इसको नापेंगे किसमें, तो चेक कर लीजिए किसमें नापेंगे। देखिए डिस्टेंस ऑफ इमेज, इमेज की डिस्टेंस अगर मान लो, मान लेते हैं कि सेंटीमीटर में है और नीचे क्या हमारे पास में डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट भी कितना हमारे पास सेंटीमीटर में है, तो भैया ऊपर भी सेंटीमीटर नीचे भी सेंटीमीटर कट नहीं जाएगा, नोट पॉइंट में डालो ऊपर कट जाएगा, मतलब कि क्या है यूनिट नहीं होगी इसकी, यूनिट लेस है ये, यानी magnification क्या है बेटा, magnification यूनिटलेस क्वांटिटी है, यानी एम इक्वल टू आपको कभी भी तीन सेंटीमीटर लिखते नजर नहीं आएगा, इसकी कोई यूनिट नहीं होती है, यानी एम इक्वल टू हमेशा एक नंबर आएगा, एम का मान हमेशा एक नंबर आएगा, इसके बाद आपको कुछ नहीं लिखना रहेगा, एम का मान हमेशा एक नंबर आएगा। इतनी बात क्लियर है, इतनी बात क्लियर है, मजा आ गया, मजा आ गया, इतनी बात क्लियर है, बहुत सुंदर बात है। यानी एम की क्या होती है, कोई यूनिट नहीं होती है, कोई यूनिट हमारे पास क्या बेटा नहीं होती है। इतनी बात आपको क्लियर आ गई, बहुत बढ़िया आ गई। अच्छा अब बेटा इसमें एक चीज और मैं बता दूं, यहाँ पे इसको बताऊंगा, इसको अगले पेज बताऊंगा, यहाँ पे क्या क्या बता सकता हूं ये मैं आपको बता रहा हूं। देखिए इसको मैं आपको यहाँ पे वैसे Numerical लगाते समय मैं करा दूंगा। चलो अब पहले हम आगे कुछ बातें करते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, ले ही लिया होगा, ले ही लिया होगा। अगले पेज क्या हमारे पास, अगला पेज क्या हमारे पास, अगला पेज है कॉनकेव और कॉन्वेक्स के बारे में। उससे पहले मैं यहाँ पे एक पेज और बनाता हूँ, उससे पहले मैं एक पेज यहाँ पे और बनाता हूँ और कुछ बातें बताने जा रहा हूँ कि एम कमान में यहाँ पे माइनस क्यों लगाते हैं। बताऊं मैं आपको, बताऊं मैं आपको, ध्यान से सुनो, बताने जा रहा हूं, तहलका मचाने जा रहा हूं। क्वेश्चन लगा लो कि हम लोग क्या करते हैं बेटा, माइनस क्यों लगाते हैं, माइनस क्यों लगाते हैं। उससे पहले मैं क्या करूंगा, थोड़ा सा इन दोनों डायग्राम को अगले पेज पे ले जाने जा रहा हूं क्योंकि यहाँ पे जगह कम हुई, आपको मैं चाहता हूं गड़बड़ी ना होने पाए। चलिए इस डायग्राम को मैं क्या करूंगा, अगले पेज पे ले जाऊंगा। चलिए बेटा, तो बेटा अब जो मैं बताने जा रहा हूं इसको ध्यान से देखिए बेटा। यहां magnification से एक क्वेश्चन एमसीक्यू में पक्का आता है। सर magnification यहां क्यों बता रहे हैं बेटा, magnification टॉपिक अगर नहीं बताऊंगा तो आप Numerical नहीं लगा पाएंगे, ठीक है ना। तो magnification बेटा एक क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आता है, यहां मैं आपको कराने जा रहा हूं। क्वेश्चन ये आता है कि अगर magnification में एम की मान कभी यानी कि एक, यानी कि एम का वैल्यू जो magnification वन आ जाए तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे, ध्यान से सुनो। तो बेटा magnification के दो फॉर्मूले, एक तो फॉर्मूला हमारे पास क्या है बेटा, आई अपान यानी इमेज ऊपर रहेगा, ऑब्जेक्ट यानी कि नीचे रहेगा। और दूसरा फॉर्मूला हमारे पास क्या है, एम इक्वल टू माइनस का वी अपान का हमारे पास क्या है बेटा, यू है। मानते हैं आप, मानते हैं। तो बेटा एक काम करिए, चाहे ये फॉर्मूला यूज कर लीजिए, चाहे ये वाला फॉर्मूला यूज कर लीजिए, कहा ये वाला फॉर्मूला चाहे ये वाला माइनस। अब एक काम करेंगे, मान लीजिए हम ये वाला फॉर्मूला यूज करें यानी कि एम इक्वल टू माइनस कुछ समय के लिए भूल जाते हैं, हमें माइनस मतलब नहीं, कुछ समय के लिए हम ये नंबर लेते हैं, या फिर ना समझ में आया तो ये यानी यूज कर लीजिए, यानी कि आई इक्वल टू आई अपान कितना हमारे पास ओ, यानी नीचे ऑब्जेक्ट ऊपर क्या है इमेज है। चलिए अब ये m की वैल्यू कितनी हमारे पास वन है, वहां वन रखेंगे, इक्वल टू कितना हो जाएगा हमारे पास आई अपान का ओ हो जाएगा। हाँ बेटा, तो यहां से क्या करेंगे हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आई हो जाएगा हमारे पास, इधर कितना हमारे पास हो जाएगा बेटा ओ। अरे बेटा इसको नोट कर लो, ये क्वेश्चन आएगा आपके पास पच्चीस में आएगा, यानी कि बेटा m का मान कभी भी अगर आप वन रखेंगे ना, m की वैल्यू कभी भी वन रखेंगे तो देखिए ध्यान से बेटा आई क्या है हमारे पास में इमेज, यानी वहां पे इमेज की जो हाइट है बेटा, इमेज की जो हमारे पास बेटा यानी की हाइट है वो यानी क्या होगी बेटा, ऑब्जेक्ट की हाइट के बराबर होगी।
ऑब्जेक्ट की हाइट के बराबर होंगी, इसको नोट कर लीजिए। और सिमिलरली अगर हम इस वाले फॉर्मूला में वन रखेंगे, ये भी क्रॉस मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा, यानी we equal to यानी यू हो जाएगा। माइनस को भी भूल जाइए, माइनस बताऊंगा यहाँ पे। यानी कि उस कंडीशन पे जो इमेज हमारे पास डिस्टेंस है वो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की इक्वल हो जाती है। याद कर लीजिए एम इक्वल टू यानी कि वन वैल्यू पे क्या होगी, पकड़ में आ गई, इस बात को रख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। एम का मान बेटा चाहो यानी कि वन से जब बड़ा हो, वन से कोई भी बड़ी वैल्यू हो जाए, जैसे मान लो कि हम एम की कितना मान ले लेते हैं, हम लोग एम इक्वल टू टू ले लेते हैं। एम की एम की से एम यानी कि एम का मान क्या हो बेटा, वन से बड़ा, तो वन से बड़ा चाहे जो वैल्यू आप ले लो, हम मान लीजिए यानी कि एम का मान ले लिया दो, कितना ले लिया दो, आप एम से चाहे जितना यानी कि एम का मान वन से बड़ा होना चाहिए, चाहे जो ले लो। मान लेते हैं कि हम एम का मान कितना ले लिया, दो ले लिया, दो ले लिया। आइए देखते हैं हमारे पास क्या है। अब तो तुमको पता है कि यहाँ चाहे यहाँ रखो चाहे यानी कि हमारे पास इस वाले फॉर्म रखो, दोनों में रिजल्ट सेम आते हैं क्योंकि दोनों फॉर्मूले बराबर है। हम एक में रख के आपको दिखा रहे हैं, देखिए तो एम इक्वल टू बेटा हमारे पास में क्या है, आई अपान का बेटा हमारे पास क्या है ओ, एम का मान कितना है पास में दो, इक्वल टू हमारे पास कितना हो जाएगा बेटा आई अपान का ओ, नीचे ऑब्जेक्ट ऊपर क्या है बेटा इमेज, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आई एक कम आई और ये हमारे पास कितना हो जाएगा यानी कि ये ओ क्या है हमारे पास ऑब्जेक्ट, यानी कि दो और बगल कितना हमारे पास आ जाएगा ओ फॉर क्या है object. Oh my god, note point में डाल लो पक्का आएगा। जरा कमेंट करके बताओ ये जो इक्वेशन लिखी है इसमें आई बड़ा है ओ से या फिर हमारे पास ओ बड़ा है केटा आई से, जल्दी बताओ जल्दी बताओ। आई बड़ा है ओ से यानी ये आई हमारे पास ओ से बड़ा है या फिर ओ बड़ा हमारे पास किससे आई से, जल्दी बताओ कौन किससे बड़ा है। मैं आपको बताता हूं, टाइम मत लास्ट करते हैं। देखिए बेटा आई बराबर कितना लिखा है, टू ओ लिखा है। अगर ये ओ लिखा जीरो नहीं है, प्लीज प्लीज समझो ध्यान से, ये ओ है बेटा, ओ फॉर ऑब्जेक्ट। अब एग्जाम्पल समझ लीजिए अगर नहीं समझ में आ रहा है। अगर मैं ओ की वैल्यू ले लेता हूं पांच, ओ वैल्यू कितना लेता हूं पांच, तो ओ मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की बात कर रहा हूं, ऑब्जेक्ट की बात कर रहा हूं, है ना, है ना, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस नहीं, इमेज, ऑब्जेक्ट की हाइट की बात कर रहा हूं, वैसे हाइट की बात है। तो अब चलिए समझिए, यहां से पांच रखिए तो आई इक्वल टू हमारे पास कितना हो जाएगा दो गुणे कितना हो जाएगा पांच, यानी आई कितना हमारे पास हो जाएगा पांच गुणे कितना हो जाएगा हमारे पास में दस, कितना हो जाएगा दस। कौन बड़ा है बेटा, कौन बड़ा है, आई बड़ा है, ओ यानी कि छोटा है। यानी कि एम का मान जब कभी भी आप वन से बड़ा लेंगे ना, एम का मान वन से बड़ा, कोई भी नंबर दो चार पांच दस पंद्रह बीस पच्चीस कुछ भी नंबर लीजिए, अगर एम का मान वन से बड़ा है तो वहां आई यानी क्या है बेटा, ये आई का मान दस आया और ओ का मान कितना हमारे पास आ गया पांच आ गया, यानी आई हमेशा क्या होगा बड़ा होगा। आई का मान दस है, ओ का मान कितना बेटा पांच है, आई का मान क्या होगा बड़ा होगा किससे हमारे पास ओ से। और सिमिलरली आई क्या है इमेज है, तो यहाँ पे इमेज के लिए क्या काम करता है वी, यानी वी का मान क्या होता है बड़ा होता है किससे बेटा हमारे पास में, यानी कि यू से। ध्यान से देख लो ये क्वेश्चन आएगा, एम इक्वल टू अगर बेटा वन है तो वहां पे यानी आई बराबर ओ आता है, एम का मान अगर वन से बड़ा है तो उस कंडीशन में क्या है बेटा हमारे पास इमेज हमेशा ऑब्जेक्ट से क्या आएगा बड़ा आएगा, चाहे डिस्टेंस हो चाहे हाइट हो। बहुत तहलका मचाते हुए मैं आप, आपको बता रहा हूं।
अब अगर m का मान बेटा वन से क्या हो गया, लेस देन हो गया, कम हो गया, यानी कि वन से छोटा मतलब, वन से छोटा मतलब कि पॉइंट वाली वैल्यू, यानी कि पॉइंट वाली वैल्यू मतलब क्या, पॉइंट वाली वैल्यू मतलब कि जैसे मान लीजिए कि हम m का मान ले लिया, कुछ भी ले लीजिए, मान लीजिए पॉइंट फाइव ले लिया, कितना ले लिया, पॉइंट फाइव, वन से छोटी वैल्यू लेना है पॉइंट फाइव ले लीजिए। तो m इक्वल टू हमारे पास आई अपान के नीचे क्या है, ओ। m का मान कितना हमारे पास बेटा पॉइंट फाइव इक्वल टू कितना हो जाएगा, आई अपान हो जाएगा हमारे पास ओ। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आई ये हो जाएगा आई, इधर मल्टीप्लाई कितना हमारे पास हो जाएगा, यानी पॉइंट फाइव को हम क्या करेंगे बेटा, ओ से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब ध्यान से बताइए, अब ध्यान से बताइए, इन दोनों वैल्यू वाली वैल्यू में कौन सी वैल्यू बड़ी है, कौन सी वैल्यू बड़ी, ना समझ में आया करेगा तो कोई एक वैल्यू मान लिया करो। चलो हम ओ का मान मान लेते हैं, मान लीजिए हमने दो मान लिया, कितना मान लिया, दो मान लिया। ओ मतलब ऑब्जेक्ट की हाइट की बात हो रही है, यहाँ पे रख लीजिए तो I equal to point का फाइव मल्टीप्लाई ओ कितना हमारे पास में, ओ वैल्यू हमारे पास दो, तो ये हो जाएगा I equal to पांच दो दस हो जाएगा, एक अंक बाद दशमलव लगाएंगे, यानी कि दशमलव बाद जीरो कोई मतलब नहीं, यानी आई कितना हमारे पास आ गया, वन आ गया। अरे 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 अरे, यानी ओ का मान जब दो लिया तो आई का मान यानी कि वन ही आया, यानी आई क्या है बेटा, छोटा है किससे, ओ से। नोट करो, आई क्या है बेटा, छोटा है किससे, ओ से। अगर आई छोटा हमारे पास है तो आई जैसा यहाँ पे कौन हमारे पास में है, आई जैसा हमारे पास वी है, आई जैसा कौन हमारे पास में वी है, यानी कि वी भी क्या होगा बेटा, छोटा होगा किससे हमारे पास में, यू से। बोटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तीन कंडीशन देख लो, यहां से एक क्वेश्चन आना ही आना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब आप मुझे कमेंट करके बताइए कि अगर एम का मान यानी कि दो दशमलव पांच है, दो दशमलव पांच है, तो यानी कि वो यानी कि इस कंडीशन में आएगा या फिर इस कंडीशन में आएगा। पागल मत बनना, यहां दशमलव देख के यहां मत चले आना। दो दशमलव पांच हमारे पास जो है बेटा क्या है, ये जो m की वैल्यू हमारे पास है ग्रेटर देन कितनी हमारे पास वन है भाई, दो दशमलव पांच क्या एक से बड़ी वैल्यू है, m क्या हमारे पास वन से यानी कि बड़ा वैल्यू होती है, यानी यहां पे आएगा। अब यहां पे आएगा तो इमेज क्या होगी, ऑब्जेक्ट से बड़ी होगी। तहलका मचा, तहलका मचा, इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट लो। अब अगले पेज में मैं आपसे केवल ये बताने वाला हूं कि m का मान बेटा यानी कि माइनस को v अपान v यानी कि माइनस को v अपान यानी कि u क्यों रखा जाता है, मतलब अल्टीमेटली ये बताना कि माइनस का साइन क्यों लगा होता है। खर से इसको बताते हैं, फिर खर से नहीं हम लोग क्या करेंगे कि आगे यानी दो चार नियम समझेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट Numerical लगाने के लिए, तब मजा आएगा। अभी मैं आपको बताऊंगा साइन चिन्ह के बारे में। इसका स्क्रीनशॉट लेंगे आप, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे आप, ले लिया स्क्रीनशॉट, ले लिया स्क्रीनशॉट, ले लीजिए। इसका बाद वीडियो देखिए, हम लोग अगले पेज में देखते हैं। चलिए बेटा, तो अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि m का मान माइनस का v अपान u, मतलब अल्टीमेटली हम ये बताने जहां ऊपर v होता है नीचे क्या होता है बेटा, u होता है, यानी ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस होता है। मुझे आपको ये बताना कि यहाँ पे फॉर्मूले में माइनस क्यों लगा होता है, शायद यूट्यूब की जर्नी में कोई बंदा ऐसा होगा कुछ वो बताया होगा, मैं आपको बताने जा रहा हूं। मैं जानता हूं कि आप सब्जेक्ट को जाने नहीं, फील करें, just feel it, just feel it, यानी आप जाने यहाँ पे सब्जेक्ट को फील करें कि m के पहले कभी सोचा आपने कि माइनस क्यों लगा होगा, मैं आपको फील कराता हूं। और even I equal to, sorry, even हमारे पास में जब m इक्वल टू बेटा यानी कि ये वाला फॉर्मूला आता है आई अपान ओ, तो यहां तो यानी कि माइनस नहीं लगा, यहां प्लस लगा, तो इसकी क्या कहानी है सुनो, अगले पांच मिनट में ये कहानी आपके दिमाग के अंदर होगी, ध्यान से देखिए क्या बेटा, एक बात यहां पे आप सीख लो क्या, एम का जो मान होता है ना, एम का मान, एक बात सीख लो मैं चाहता हूं आप, अगर कभी भी बेटा आपके पास जो इमेज है, एक बात यहां पे देख लो, रट लो, आगे हम आपको बताएंगे। अगर एम इमेज बेटा हमारे पास कभी भी रियल इमेज बनती है, रियल इमेज अगर कभी भी कैसी इमेज बनती है बेटा, रियल इमेज बनता है, तो उस कंडीशन में बेटा एम की जो वैल्यू हमारे साथ बेटा आती है वो एम का मान हमेशा निगेटिव आता है, यानी कि माइनस में आता है। इतनी बात आप रट लेंगे, ये एमसीक्यू भी आ सकता है कि अगर इमेज यानी प्रतिबिंब कभी रियल बना, वास्तविक बना, तो एम का मान कैसा आ गया बेटा, हमेशा निगेटिव आएगा। और एम का मान बेटा, और बेटा एम का मान, और बेटा एम का मान बेटा हमारे पास में अगर कभी भी जो इमेज आपकी बन रही है, इमेज अगर बेटा वो वर्चुअल है, कैसी बेटा, वर्चुअल यानी आभासी है, आभासी यानी कि वर्चुअल है, चल, तो उस कंडीशन में बेटा एम का मान क्या आता है हमेशा, यानी कि पॉजिटिव होता है, यानी कि प्लस में लिया जाता है, पॉजिटिव लिखा यानी कि प्लस में लिया जाएगा, और ये वाला किस में लिया जाएगा, माइनस में लिया जाएगा। यानी कि इमेज अगर बेटा हमारे पास रियल है तो याद कर लो, यानी रियल केस में ये क्या होगा, हमेशा एम का मान माइनस में आएगा और ये किस में होगा, प्लस में आएगा। ये बात होती सत्य बात है, ये बात सत्य है, ये आप झुठला नहीं सकते हैं, ये क्या है, बात सत्य है, इस बात को आप झुठला नहीं सकते, ये बात क्या है, सत्य बात लिखी। इतनी बात को आपको समझ में आ गया क्या मैं बोलना चाहता हूं, क्या मैं बोलना चाहता हूं, आप समझ में आ गया कि बेटा एम का मान रियल इमेज के लिए कैसा होता है, रियल इमेज के लिए बेटा हमारे पास कैसा होता है, एम का मान हमेशा माइनस में आएगा और वर्चुअल इमेज के लिए कितना आएगा, प्लस। Numerical की जहर टिक बताने जा रहा हूं, मतलब आप जब Numerical लगाएंगे देख लेना इस बात को, देख लेना, अगर कभी भी सवाल में लिखा है कि इमेज आपकी रियल बन रही है और वहां पे जब कभी भी हम एम का मान निकालोगे तो 100% एम का मान माइनस आने वाला, चैलेंज करता हूं। और जब कभी क्वेश्चन लगाओगे और वहां पे यानी कि क्या करोगे, इमेज आपकी वर्चुअल बनती है तो वहां पे 100% इमेज कैसा आएगा, वर्चुअल केस में हमेशा इमेज कैसी आएगी, प्लस आएगी, क्वेश्चन लगा के देख लेना। और रियल वाले केस में कितना आएगा, एम का मान कितना आएगा, माइनस में आएगा, और वर्चुअल वाले केस में कितना आएगा, एम का मान प्लस में आएगा, और रियल वाले में कितना आएगा, माइनस आएगा, वर्चुअल में कितना आएगा, प्लस में आएगा। कितनी बार बताओगे, मैं कहता हूं कि आपको यही याद हो जाए। अब बस इतनी बात ये पता हो गई। चलो आओ अब तुमको बताते हैं माइनस क्यों लगाने जा रहे हैं। देखिए जैसे m इक्वल टू माइनस का v अपान यू, देखो माइनस क्यों लगा है समझो बेटा। यहां पे मैंने एक डायग्राम बनाया है, अब यहां पे क्या बनाया, एक डायग्राम बनाया है। मैंने डायग्राम में ये बताने की कोशिश कर रहा हूं, कलर चेंज करता हूं, सब कुछ कलर अब की बार मैं ले रहा हूं येलो कलर। देखिए पीला वाला कलर, इस वाले डायग्राम में आप देखिए ध्यान से, हमारे पास ऑब्जेक्ट कहां रखा, सी पर रखा है, जिसकी इमेज आपको अगर याद हो मैं पढ़ा चुका हूं, उसकी इमेज सी पे पर ही बनती है। एक काम करते कुछ वैल्यू मान लेते हैं, मान लेते हैं बेटा हमारे पास में ये ऑब्जेक्ट है और नीचे वाली ये हमारे पास क्या है, इमेज है बेटा। तो मान लेते हैं कि यहां से लेकर के जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस यानी ये हमारे पास ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होगा। इस वाले केस में जो हमारे पास ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कैसे दिखाते हैं बेटा, यू से, ऐसा मान लेते हैं। यानी यहां से जो ऑब्जेक्ट है वो बेटा हमारे पास में पांच पांच सेंटीमीटर दूर है। ये कलर दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा तो मैं ब्लैक ही यूज कर लेता हूं। देखिए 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 देखिए, समझिए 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 क्या बोल रहा हूं। देखिए यानी यहां से लेकर के जो ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट है ना, ऑब्जेक्ट दिखाते हैं यानी कि बेटा हम यू से, ये मान लेते हैं हमारे पास पांच है, और जो इमेज बेटा हमारे पास बन रही है दोनों यानी कि सात एक ही जगह पे सी पे बन रही, तो भी कितना होगा हमारे पास पांच होगा।
आपने क्या बताया था, you, we और एफ के मान हमेशा चिन्ह के साथ लिए जाएंगे। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे यू और वी ये पोल से पहले आ गए हैं। अगर पोल से पहले आ गए तो हमें इधर आना पड़ेगा नापने के लिए, पोल से सारी दूरियां नापते हैं और इधर के लिए क्या लेते हैं, माइनस लेते हैं। यानी यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा बेटा, यानी इसकी वैल्यू माइनस लेना पड़ेगा, इसकी वैल्यू माइनस लेना पड़ेगा। अगर ये दोनों वैल्यू, अगर ये दोनों वैल्यू मैं यहाँ पे रखूं तो मैं देखना चाहता हूं कि इमेज कैसी बनती है। अच्छा एक चीज बताओ, यहाँ पे इमेज कैसी बन रही, दोनों रेज अपने आप मिल रही ना, यानी इमेज कैसी बन रही बेटा, यहाँ पे इमेज दोनों रेज अपने आप मिल रही, तो हमें बता-, बताना ना पड़े, यहाँ पे इमेज तो रियल ही है, इमेज तो रियल है, यानी इमेज तो रियल है। अगर इमेज रियल है तो एम का मान किसमें आना चाहिए, एम का मान बेटा माइनस में आना चाहिए, मैं पहले आपको बता चुका है। और सॉल्व करते हैं, और सॉल्व करते हैं। M equal to, M equal to, देखिए अगर माइनस ना लगा तो दिक्कत क्या होती है, अगर हम फार्मूला we upon you लिखते हैं तो क्या आंसर आता है, देखिए वी का मान कितना है, माइनस का पांच, और यू का मान कितना है पर माइनस का पांच। तो ध्यान से देखिए माइनस माइनस कितना हो गया, प्लस हो गया, पांच कम पांच, पांच कम पांच, यानी ये तो प्लस का वन आ गया, ये तो प्लस का वन आ गया। और साफ साफ दिख रहा है कि इमेज हमारे पास में क्या है बेटा, इमेज जो हमारे पास में कैसी रियल है। भाई यहां पे जो मैंने बताया था जब सी के ऊपर ऑब्जेक्ट रखते हैं तो उसकी इमेज तो हमेशा रियल बनती है, और आप सीख क्या रहे हो कि रियल इमेज के लिए एम का मान निगेटिव होता है, तो ये तो पॉजिटिव आ गया। इसीलिए बेटा हम क्या करते हैं कि m के मान के पहले जो v अपान यू है इसके पहले एक एक्स्ट्रा माइनस लगा देते हैं, जिससे कि वो एक रियल वाली जो प्रॉब्लम उसको सॉल्व कर पाए। समझ में आया, समझ में आया, समझ में आ गया होगा मैं क्या बोल रहा हूं। मैं ये बोल रहा हूं कि m का मान बेटा रियल इमेज के लिए क्या होता, माइनस होना चाहिए था। यहां मैंने सॉल्व किया तो आपको साफ साफ पता है जब सी पर रखते हैं तो इमेज क्या बनती है, रियल बनती है। अगर मैं यहां इस माइनस को उड़ा रहा हूं तो देखिए ध्यान से वो आंसर आपका प्लस में आ रहा और इमेज तो रियल बन रही, और रियल इमेज के लिए एम का मान हमेशा माइनस में आना चाहिए था, इसीलिए एक एक्स्ट्रा एम यहां पे यानी एक एक्स्ट्रा माइनस यहां पे डाला गया जिससे एम का मान माइनस आया रियल इमेज के लिए। ये है बेटा फील, ये है बेटा फील, ये फील है बेटा। अब देखिए ध्यान से, अब अगर हमारे पास वर्चुअल इमेज बनेगी, ये वाला डायग्राम आप सीख के आए हो, जब कभी भी हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है बेटा एफ और पी के बीच में रखते हैं, एफ और पी के बीच में, एफ और पी के बीच में, तो इमेज कहां बनती है, मिरर के उस पार पड़ती है, यानी अंदर बनती है। चलिए ध्यान से देखिए, तो ये हमारे पास क्या है, इमेज है। तो यहां पे लिए इमेज हम कुछ ऐसा कुछ भी मान लेते हैं, मान लो दस मान लिया, कितना मान लिया, मान लो दस मान लिया, ये दस मान लिया। वैसे यूवी ले रहे हैं तो हम लोग क्या करेंगे, इसको यूवी में ले रहे हैं तो यूवी ले लीजिए, तो यूवी में ले रहे हैं तो वी, वी क्या है, इमेज डिस्टेंस हमारे पास इमेज, तो उधर हमारे पास इमेज जाके बन रही है, ये इमेज है तो उधर जाके बन रही है, मान लेते कोई नंबर ले लेते हैं, दस लेते हैं समझने के लिए। अब देखो जहां से पोल से नापने के लिए इसको उधर जाना पड़ेगा, उधर वाली दूरी किसमें लेते हैं, प्लस लेते हैं, और इमेज हो गई प्लस में, और ऑब्जेक्ट तो यहाँ पे रखा है, ऑब्जेक्ट तो यहाँ पे रखा है, यानी इसको नापने के लिए इधर आना पड़ेगा, इधर वाली दूरी किसमें लेंगे, यानी कि यू किसमें लेंगे हम लोग, माइनस में, इसकी वैल्यू मान लेते हैं हमारे पास कितना है, माइनस पांच है। अब ये दोनों वाली इमेज यहाँ पे रखते हैं, यानी एम इक्वल टू हमारे पास फॉर्मूला क्या है बेटा, एम इक्वल टू फॉर्मूला हमारे पास क्या है बेटा, माइनस का वी अपान यू। अब ध्यान देखिए, अगर माइनस ना लेते तो प्रॉब्लम क्या होती, दिखाते हैं। अगर फॉर्मूले माइनस ना लगाते तो क्या होता है। अच्छा हाँ, साफ साफ दिख रहा है यहाँ पे हमारे पास क्या है, लाइट को पीछे ले जाया गया है। जब लाइट को पीछे ले जाते तो इमेज कैसी बनती है, वर्चुअल बनती है, यानी ये वर्चुअल इमेज है। वर्चुअल इमेज के लिए हम एम सॉल्व करने जा रहे हैं और मैंने क्या बताया, वर्चुअल इमेज के लिए एम का मान हमेशा प्लस में आना चाहिए, नहीं आ रहा तो आंसर गलत है। तो चलो आओ चेक करते हैं एम का मान हमें क्या आना चाहिए, माइनस में मिलना चाहिए, प्लस में मिलना चाहिए। तो चेक करते हैं, तो एम इक्वल टू अगर माइनस ना लगाए तो प्रॉब्लम क्या होगी। देखिए एम इक्वल टू we कितना हमारे पास में, वी है यानी कि प्लस का टेन, तो प्लस का टेन लिख लिया, और नीचे क्या है हमारे पास यू, यू कितना है माइनस का पांच, माइनस का पांच लिख लिया, पांच कम पांच, पांच दूनी दस, यानी एम कितना हमारे पास आ गया बेटा, एम का मान आ गया, ये प्लस खत्म हो गया, यानी कितना आ गया माइनस का टू, कितना आ गया माइनस का टू। अरे प्रॉब्लम आ गई, इमेज वर्चुअल बन रहा और वर्चुअल में एम का मान कभी निगेटिव नहीं हो सकता, ये तो निगेटिव आ रहा है। तो इस निगेटिव को प्लस कैसे बनाएंगे, अगर मैं क्या करूं इस माइनस टू पे एक एक्स्ट्रा माइनस लगा दूं। माइनस टू क्या है बेटा, वी अपान यू है, मतलब माइनस वी अपान यू ही को तो सॉल्व किया, माइनस टू आया है, यानी इसके पहले अगर मैं एक्स्ट्रा एक माइनस लगा दूं तो यानी कि अब वैल्यू प्लस आएगी, इसीलिए माइनस माइनस अब ये प्लस हो जाएगा, अब क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगी, यानी वैल्यू अब यानी क्या आएगी, अब प्लस में आएगी एम का मान। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं कि ये फॉर्मूला गलत हो जाएगा, माइनस लगाना पड़ता है। अब समझ में आया, फील आया, फील आया कि यहां पे हम लोग क्या करते हैं, एम वाले फॉर्मूले के पहले यानी कि माइनस, यानी वी अपान यू के पहले माइनस क्यों लगाते हैं, समझ में आया। वीडियो की लेंथ लंबी होगी लेकिन मैं चाहता हूं आप समझो, आप समझो, ये समझ में आ गई। सर इसी समय मुझे ये बताइए तो इसमें क्यों नहीं होता, यानी इसमें यानी कि यानी कि माइनस क्यों नहीं लगा होता। आइए उसको भी मैं क्विकली ऊपर ही समझा देता हूं, दोनों को ऊपर मिटा करके ऊपर ही समझा दे रहा हूं, समझे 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 समझे। M equal to I upon O और एम इक्वल टू बेटा हमारे पास क्या है, आई अपान ओ। बात समझ आ गई। चलिए यहां पे कैसी इमेज बन रही है, रियल इमेज। रियल इमेज के लिए बेटा हम इसको सॉल्व करते हैं, रियल इमेज के लिए हम इसको सॉल्व करने जा रहे हैं, ध्यान से देखिए बड़ा मजा आएगा। रियल इमेज के लिए, रियल इमेज के लिए एम का मान कैसा आता है, एम का मान कैसा आता है, निगेटिव आता है। और अगर इमेज कैसी बन रही है, वर्चुअल, तो एम का मान कहना आना चाहिए प्लस आना चाहिए, इस बात को ध्यान रखना, ऐसा आना चाहिए। तो चेक करते हैं क्या इसमें नहीं आता क्या, अगर नहीं आएगा तो इसमें भी माइनस लगाना पड़ेगा। तो चलो आओ हम एक नंबर मान लेंगे भाई, आई और ओ हम अपने हिसाब से मान ले रहे हैं। आई क्या है बेटा, इमेज, यानी इमेज की क्या है, हाइट है, यानी ये वाली हो जाएगी, और ओ क्या है, ये वाली दूरी हो जाएगी, ठीक है ना, ऑब्जेक्ट की हाइट हो जाएगी। तो एक नंबर मान लेते हैं, मान लिया हम ऐसा मान रहे हैं, ऐसे मान लेते हैं कि ऐसा मान रहे हैं, केवल मान रहे हैं, मान रहे हैं क्या कि आई दस है और ओ कितना है पास में, मान लो पांच है, कितना है, पांच है। लेकिन अब क्या करेंगे, चिन्ह के साथ रखेंगे। देखिए ध्यान से, अगर मान लीजिए चिन्ह साथ रखेंगे तो ओ तो यार ऊपर जाएगा, तो यानी समझिए ध्यान से, ओ ऊपर जाएगा तो इस लाइन के ऊपर क्या लेते हैं, प्लस, पीछे बता के आए हैं, यानी कि हमारे पास ओ क्या रहेगा, हमारे पास प्लस ही, तो प्लस में रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आई देखो इस लाइन के नीचे नहीं आ रहा है, भाई ये वाला हम इमेज फॉर्मेशन आपको पहले बता चुके हैं, यानी आई हमारे पास नीचे आ रहा था, ये कैसा होगा हमारे पास माइनस होगा। सॉल्व कर लीजिए, पांच एक कम पांच, पांच दूनी दस हो जाएगा, माइनस का टू आया तो m equal to minus two. ये किसके लिए बना, ये इमेज में हमारे पास इमेज कैसे आ रहे थे, रियल, तो सही तो है, यहाँ पे रियल के लिए माइनस आ जाता है अपने आप में, इसलिए फॉर्मूले में माइनस नहीं लगा। देखना ये प्लस आएगा, देखना ये प्लस आएगा। चलो आओ इसके लिए देखते हैं। ऐसा यानी कि डायग्राम देखो जहां पे हमारे पास क्या है, इमेज वर्चुअल बन रही हो। तो ये वाला केस आपको याद है जहां पे हम ऑब्जेक्ट को एफ और ओ के बीच रखते थे, यहाँ इमेज कैसी बनती थी, वर्चुअल बनती थी, वर्चुअल बनती थी। तो चलो यहाँ पे वाली सॉल्व कर लेते हैं। तो आई का मान मान लीजिए कुछ, आई क्या है हमारे पास इमेज, तो वर्चुअल वाले में इमेज इधर बनती है, तो इमेज का मान मान लीजिए हमारे पास कितना है, दस है। अब इमेज कहाँ बन रही है, इस लाइन के ऊपर बन रही है, यानी प्लस में लेंगे। अपान हम लोग क्या लेंगे, ऑब्जेक्ट की हाइट लेंगे। ऑब्जेक्ट हमारे पास यानी कि क्या है, ऊपर बन रही है, मान लिया हमारे पास ऊपर बन रही है तो प्लस में लेंगे, प्लस कितना लेंगे पांच, पांच कम पांच, पांच दूनी दस, तो पांच कम पांच, पांच दूनी कितना हमारे पास है यानी कि दस, यानी एम कितना हमारे पास में आ गया, प्लस का टू आ गया। तो देखो ध्यान से, वर्चुअल इमेज के लिए एम का मान कितना आ रहा, वर्चुअल इमेज के लिए एम का मान प्लस आना चाहिए, प्लस तो आ रहा है। इसीलिए बेटा इस वाले फॉर्मूले में हम क्या करते हैं, प्लस नहीं लगा, माइनस नहीं लगाते हैं, और इस वाले फॉर्मूले में माइनस लगाते हैं वी वाले में। मजा आया, तहलका मचा, तहलका मचा। अब समझ में आ गया होगा। इसको लेके कुछ बातें और बताने जा रहा हूं, उसको सीख लीजिए। आज के बाद numerical का हो जाएगा समात्मा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लीजिए स्क्रीनशॉट ले लिया। चलिए, एनर्जी बहुत हाई है, एनर्जी बहुत हाई है, कुछ बातें और बची हैं उसको समझा दूं, फिर आपको मजा ही आ जाएगा। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो। आज बेटा जो चिन्ह वाली आपकी प्रॉब्लम है ना, चिन्ह वाली प्रॉब्लम, चिन्ह वाली प्रॉब्लम जो आपके पास है, उस प्रॉब्लम को आज मैं खत्म करने वाला हूं। यहाँ पे खत्म करने के लिए बैठा हूं, खड़ा हूं, ऐसे बैठा नहीं हूं, खड़ा हूं। क्या चिन्ह वाली प्रॉब्लम पर समझ में नहीं आता ना कि you plus कब लें, वी माइनस कब लें, एफ प्लस कब लें, ये प्रॉब्लम होती नहीं बोलती है। मैं आपको बता रहा हूं, शॉर्टकट पकड़ो। शॉर्टकट क्या, देखो देखो देखो, कॉन्वेक्स और कॉनकेव के मैं दो केस लेने जा रहा हूं। कॉनकेव मिरर आ जाए या फिर कॉन्वेक्स मिरर आ जाए, इतनी बातें याद रखना। आइए अच्छा एक चीज बताओ, चाहे कॉनकेव हो चाहे कॉन्वेक्स हो, ये कॉनकेव वाला है और ये क्या है, कॉन्वेक्स वाला है। ऑब्जेक्ट को आगे ही रखोगे हमेशा भाई, ऑब्जेक्ट आगे यानी वस्तु को आगे रख के तो देखोगे, पिछवाड़े में रखोगे, पिछवाड़े मतलब पीछे रखोगे, आगे ही तो रखोगे, यानी आगे रखोगे तो आपका जो ऑब्जेक्ट यहाँ पे रहेगा और इसमें भी ऑब्जेक्ट यानी कि यहाँ रहेगा। अब सोचो अगर ऑब्जेक्ट आगे जिसको नापने के लिए हमें इधर चल के आना पड़ेगा, अगर इधर चल के आ रहा है तो क्या लेना पड़ेगा, माइनस। इसको भी नापने के लिए इधर चल के आना पड़ेगा यानी कि माइनस। नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए, यू हमारे पास, वी और एफ। देखिए मतलब, मतलब सर अगर आप इधर आ रहे हो, अरे सर मतलब आप इधर आ रहे हो, क्या हो रहा, अगर इधर आ रहे हो तो इधर तो माइनस लेते हैं और ऑब्जेक्ट तो हमेशा इधर रहेगा ऑलवेज। तो यार नोट कर लीजिए, चाहे कॉन्वेक्स में क्या हो रहा है, कॉनकेव में क्या हो रहा है, यू हमेशा माइनस में आ रहा है, माइनस, इसे पढ़ते हैं निगेटिव, यानी माइनस यानी ऋणात्मक। मतलब सर कॉनकेव में क्या यू का मान हमेशा माइनस लेना। हाँ सवाल पढ़ो, सवाल पढ़ो और पढ़ने के बाद बेटा, पढ़ने के बाद, पढ़ने के बाद अगर कभी भी लिखा कॉनकेव तो याद कर लीजिए यू का मान हमेशा निगेटिव होगा। What did you object distance, object यानी गुहा चुटी यानी क्या है डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा आप माइनस लेना। सर यहाँ क्या लेंगे? अरे भाई यहाँ भी क्या लेंगे, ऑब्जेक्ट तो पहले ही रखा जाएगा, पीछे थोड़ा रख पाओगे, इसको नापने के लिए उधर से इधर आना पड़ेगा, तो इधर दूरियां कहां से नापते हैं माइनस, उधर वाली प्लस में नापते हैं, यानी ये भी क्या आएगा बेटा माइनस में आएगा, यानी ऋणात्मक होगा हमेशा। हाँ हमेशा सर। सर फोकस इसको छोड़ो, पहले फोकस की बात करते हैं, फोकल लेंथ की बात। फोकस देखो, इसकी फोकस क्या है बेटा यहाँ है, तो इसको नापने के लिए सारी दूरी कहाँ से नापते हैं, पोल से नापते हैं, तो पोल से नापने के लिए इधर चल के आना पड़ेगा, इधर आ रहे हैं यानी माइनस, यानी इसकी वैल्यू हमेशा माइनस होगी। कई बार तो ये सवाल एमसीक्यू में आ जाता है कि कॉनकेव मिरर के लिए कॉनकेव बना हुआ है, ये क्या बना हुआ बेटा, गुफा बन रही है, यानी गुफा अंदर जा रहा है, यानी क्या बना बेटा ऐसे, यानी क्या बना, कॉनकेव बना है। बेटा कॉनकेव के लिए फोकल लेंथ कैसी होती है, निगेटिव होती है, तो कई बार एमसीक्यू पूछा गया है। यहां पे आ जाइए बेटा, यहां पे फोकल लेंथ अंदर है, इसको नापने के लिए यहां से अंदर जाएंगे, यानी यहां मान लीजिए वाला पॉइंट, इसको इधर जाना पड़ेगा, इधर तो प्लस में लेते हैं। अरे सर यानी यहां पे क्या होगा, पॉजिटिव होगा, यानी कॉन्वेक्स फोकल लेंथ क्या होती है, पॉजिटिव होती है। देख लो तब मजा आएगा। कॉन्वेक्स लिखा है तो फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव लेना है, कॉनकेव लिखा है तो फोकल लेंथ हमेशा निगेटिव लेना है। ये दो चार बातें पकड़ लो बेटा, पकड़ लो ध्यान से, मैं क्या बोलने जा रहा हूं आगे सुनो। यहां पे हम यू की बात करते हैं, सॉरी we की बात करते हैं। अगर आपको याद हो, इसीलिए मैंने कहा हर एक वीडियो को सीक्वेंस देख के आओ, बड़ा ही मजा आएगा, बड़ा ही फील आएगा। क्या बेटा, अगर इसमें बेटा वी के बारे में सोचो, याद करो मैंने इसमें हमने देखा है इस यानी कॉन्वेक्स केस में केवल दो ही केस बनते हैं। एक केस ये बनता है जब पैरेलल लाइट डाल, यानी कि पैरेलल लाइट आती है तो भागती पीछे है, यानी फोकस पे मिलती है। इसके अलावा कहीं भी ऑब्जेक्ट रखते थे तो हमारी इमेज यहां पे बनती थी, बनती थी इमेज यहाँ पे। अब जब यहाँ पे इमेज बनेगी हमारे पास में, तो इमेज को नापने के लिए तो इधर ही जाना पड़ेगा, यानी जब इधर जाना पड़ेगा तो यानी क्या होगा हमारे पास में, यानी उधर जाना, यानी पोल से इधर जा रही है, यानी पॉजिटिव। अरे सर क्या ये हमेशा काम करेगा? अरे बेटा ये जो मैंने बना दिया है तिकोड़ा ना, ये रट लो, ऑलवेज काम करेगा। चिन्ह की कहानी यहीं पे हो गई खत्म, चिन्ह की कहानी यहीं पे हो गई खत्म। बात समझ लीजिए क्या बता रहा हूं, क्या बेटा, यानी कि यू वी एफ की कहानी कॉन्वेक्स केस में ऐसी ली जाएगी जैसा लिखा है, ध्यान से समझ लीजिए। अब इधर वी के बारे में सर क्या है, उधर you plus लियो वी, बोल, बोल जा रहा हूं, अगर वी इधर प्लस लियो तो क्या इधर माइनस लेना पड़ेगा? नहीं, इधर वी की कहानी थोड़ा सा चेंज होगी। और नीचे समझा रहे हैं हम आपको, और नीचे हम आपको यहाँ पे क्या कर रहे हैं बेटा समझा रहे हैं, ध्यान से समझने की कोशिश करूं।
ध्यान से समझने की कोशिश करो, एक बार में समझ में आ जाएगा बेटा, ध्यान से समझने की कोशिश आप करो। सुनो, थोड़ा सा अगर आपको फॉर्मेशन आता है, इमेज फॉर्मेशन कि यानी कि कॉन्वेक्स कॉन्केव केस में इमेजेस कैसे बनती थी, तो अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो, अगर आपको थोड़ा बहुत याद हो तो बेटा हमारे पास में एक तो इन्फिनिटी पे रखा था कॉन्केव वाले केस में, फिर यानी सी के बाहर रखा था ऑब्जेक्ट, फिर सी पे रखा था, फिर यहां रखा था, फिर फोकस पर रखा था। तो ये पांच वाले केस में जो हमारे पास इमेज बन रही थी वो हमेशा मिरर के पहले बन रही थी, मिरर के पहले बन रही थी, मिरर के पहले बन रही थी। और मिरर के पहले जितनी इमेज बनती है कॉन्केव वाले में, वो सारी की सारी इमेज क्या होती है, रियल इमेज होती है। क्या होती है, रियल इमेज। और पहले इमेज बनेगी तो इसको नापने के लिए आपको उल्टा चल के आना पड़ेगा, तो रियल इमेज में उल्टा चल के आना पड़ेगा, यानी क्या होगा, यानी कि माइनस होगा। सर क्या बता रहे हो, सुनो, यानी कि वी का मान अगर इमेज रियल है तो उस कंडीशन में वी का मान यानी कि माइनस में आएगा, उस कंडीशन we का मान क्या आएगा, माइनस में आएगा। अब अगर ऑब्जेक्ट आप यहां रखते हैं एफ और पी के बीच में, तो याद है आपको इमेज आपकी यहां बनी थी, और ये इमेज कैसी बनती है, ये वाली इमेज बनती है बेटा वर्चुअल, क्या बनती है, वर्चुअल। और इसके अलावा ये सारी इमेज यानी यहां से लेकर के ऐसी सारी इमेज कैसी बनती थी हमारे पास में, यानी रियल बनती थी। तो रियल इमेज यानी इधर बनेगी, तो इसको इधर जितनी इमेज नापने के लिए हमें इधर यानी पोल से इधर चलना पड़ेगा ना, तो इधर सारी दूरियां कैसे लेते हैं, निगेटिव। तो रियल वाली क्या होगी, निगेटिव होगी। यानी ये जो हमारे पास इमेज का यानी कि जो डिस्टेंस है बेटा, इमेज जो डिस्टेंस हमारे पास है, अगर इमेज यानी रियल है बेटा तो वो माइनस होगा, और यानी उधर जाएंगे तो यानी इधर हमारे पास क्या है, यानी पोल से उधर जाना पड़ेगा, तो एक केस बनता है, यानी इधर जाएंगे तो क्या नापते हैं, प्लस में नापते हैं। तो उधर है हमारे पास, उधर बनता क्या था, वर्चुअल बनता था। इमेज फॉर्मेशन आना चाहिए, वो वीडियो देख लो, लिंक में डाल दूंगा, या फिर ग्रुप यानी कि सर्च कर लो, प्लेलिस्ट बनी है आपको मिल जाएगा। यानी कि अगर वर्चुअल मिला है, वर्चुअल इमेज बन रही है, तो वहां पे क्या है बेटा, प्लस लेंगे, बस। वर्चुअल तुम्हारे पास क्या होगा, प्लस होगा। इतनी बातें दिमाग में डाल लो, बात में ठा लो, इतनी बात डाल लिया तो आपको कभी भी चिन्ह से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती। क्या बेटा, वी का मान अगर रियल इमेज, रियल इमेज सारी उधर बनती है तो वहां पे इसको क्या लेना, उसको नापने के लिए हमें इधर से उधर जाना पड़ेगा, उसको क्या लेंगे, माइनस में लेंगे। और वर्चुअल इमेज हमेशा यानी कि मिरर के इस पार बनती है, इसको नापने के लिए ऐसे आना पड़ेगा, तो वर्चुअल इमेज को जब इधर आएंगे तो वर्चुअल इमेज क्या होगा, हमेशा प्लस होगा। ये वर्चुअल, जो वर्चुअल इमेज होगा बेटा हमारे पास क्या होगा, यानी पॉजिटिव, यानी कि प्लस होगा। तो ये मैंने लिख दिया। बस बेटा ध्यान से देख लीजिए, इतनी बातें अगर आपको पता है, इतनी बातें अगर आपको पता है। अच्छा यहां पे एम का मान सर क्या आएगा, अबे भाई यहाँ पे इमेज हमेशा कैसी बनती है, इमेज हमेशा यहाँ पे यानी इधर बनती है, लाइन हमको अपने आप मिलाना पड़ता है, यानी वर्चुअल बनता है। क्या बनता है, वर्चुअल। भाई हमारे पास यहाँ पे क्या बनता है, इमेज, इमेज हमेशा कैसी बनती है, यहाँ पे आई कैसा बनता है, इधर बनता है, इधर यानी कि हमारे पास क्या होगा, इधर लाइन हमें मिलाना पड़ता है, यानी वर्चुअल बनता है। तो एम का मान वर्चुअल के लिए क्या लेते हैं, प्लस।
क्या लेते हैं? प्लस। और यहाँ पे कहानी क्या है, इनके सबके लिए जब कभी aavardhan निकालेंगे तो माइनस लेंगे, और इसके लिए निकालेंगे तो वर्चुअल इधर कितना लेंगे हम लोग, प्लस लेंगे, साठ बता रहे हैं। बस बेटा इतना बेसिक अगर सीख लिया तो लाइफ चंगा डाला। इतना बेसिक अगर आपको आ गया, इसको एक बार रिवाइज मान लीजिए। अब हम लोग Numerical के लिए तैयार हैं, हाँ बिल्कुल तैयार हैं। बस एक चीज थोड़ी सी और समझनी है, हमें तीन वर्ड बड़े कंफ्यूज करते हैं। जब सवाल में क्वेश्चन आता है, सवाल में जब क्वेश्चन आता है कि आप पोजीशन निकालिए, आप सही क्या निकालिए बेटा, नेचर निकाल लिए, और आप साइज निकाल लिए, तो ये वर्ड हमें बड़े कंफ्यूज करते हैं। ध्यान से सुनो, मैं आपको बता रहा हूं क्या मतलब हुआ, समझा रहा हूं, समझा समझा रहा हूं, एक एक चीज समझाऊंगा। क्या बेटा, सवाल में जब कभी पोजीशन की बात करें, हिंदी में स्थिति, तो यार हमें समझ में नहीं आता कि हमें निकालना क्या है। यार स्थिति का मतलब ये होता है, ध्यान से लिखो, समझ के लिखा दे रहे हैं, इमेज बेटा दर्पण में स्थिति, पोजीशन मतलब स्थिति में कहां बनी है। स्थिति मतलब क्या होता है बेटा, पोजीशन मतलब कि जो इमेज है दर्पण में कहां बनी है, दर्पण में कहां बनी मतलब कि या तो दर्पण के पहले बनेगी या तो दर्पण के बाहर बनेगी। तो जब कभी पोजीशन की बात करें तो पोजीशन में ये लिखना होता है, यानी या तो दर्पण के क्या बेटा, दर्पण के पहले लिखना होता है, दो ही लिखना जो होता है ये भी बता दे रहे हैं, यानी यानी लिखना होगा बिफोर मिरर, या तो लिखना पड़ेगा बिफोर मिरर लिखना पड़ेगा, या फिर दर्पण के अंदर, यानी कि दर्पण के क्या लिखना पड़ेगा, अंदर लिखना, दर्पण के अंदर, यानी कि दर्पण के अंदर, यानी इनसाइड मिरर, इनसाइड मिरर। बात समझ में आई, बात समझ में आई। जब कभी पोजीशन बोलेगा तो पोजीशन मतलब कि इमेज बन कहां रही, आप आज पहले बन रही कि यानी कि बाद में बन रही, तो बेटा पहले बन रही या फिर बाद बन रही, हमें पोजीशन ये बताना होता है। समझ में आ गया, समझ में आ गया। और कॉन्वेक्स के केस में बेटा हमारे पास में क्या, अगर भाई इमेज कैसी है, रियल है तो पहले बनेगा, भाई पीछे वाली बात से यहाँ पे लिंक कर डालो साली, इमेज रियल बनेगा तो हमारे पास में क्या होगा, दर्पण से पहले बनेगा, और वर्चुअल वाले केस में इमेज यहाँ जाती तो क्या हो जाएगा, यानी कि दर्पण के अंदर चला जाएगा। ये बात पोजीशन वर्ड समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। अब हम साइज समझेंगे, पहले पहले साइज समझाते हैं बेटा। साइज का मतलब होता है, साइज का मतलब बेटा क्या होता है, सुनो सुनो सुनो, बोलने जा रहा हूं, लिखूंगा नहीं इसको, बोलने जा रहा हूं। साइज का मतलब होता है कि इमेज ऑब्जेक्ट की तुलना में कितने गुना बड़ी या कितने गुना छोटी है, इमेज ऑब्जेक्ट की तुलना में कितने गुना छोटी है या फिर बड़ी है। अच्छा यार, आप इमेज ऑब्जेक्ट की तुलना में कितनी गुना छोटी या बड़ी है, ये काम तो aavardhan करता है, ये काम तो magnification बताता है। सर जी आपने वीडियो की शुरुआत में ये बताया था। हाँ, जब साइज निकालना होगा तो बेटा हम वहां एम ज्ञात करेंगे। क्या करेंगे, एम ज्ञात करेंगे। याद रखो जब क्वेश्चन में साइज निकालना होगा तो हम वहां पे क्या निकालेंगे, एम का मान निकालेंगे। क्या निकालेंगे बेटा, एम का मान निकालेंगे। अब एम का मान निकालने के बाद इसमें तीन केस चेक कर लेना जो मैंने आगे पढ़ाया है। सर उसको आप तो काम में ले लिए, हाँ भैया काम में ले लिए। अब देखिए ध्यान से, तीन केस पढ़ाया था, तीन केस पढ़ाया था, तीन केस मैंने पढ़ाया था, हाँ मैंने पढ़ाया था, याद आ रहा, याद आ रहा, ये देखिए जहां से मैंने पढ़ाया था। अगर m का मान वन के बराबर है तो कहानी लिखी है, अगर m का मान क्या है बेटा बड़ा है, m का मान क्या है वन से बड़ा है, तो i बड़ा होता है किससे, o से, i बड़ा किससे होता है o से, i किससे हमारे पास, i बड़ा किससे o से, यहां पे लिख देते हैं i किससे बड़ा हमारे पास बेटा o से, i किससे बड़ा हमारे पास o से, यानी m का मान भूल गया मैं, भूल गया, वहां पे मैं कराया था, यानी कि m का मान अगर वन से बड़ा है तो i भी बड़ा है o से, अगर m का मान वन से बड़ा है यानी i भी बड़ा है किससे, o से। तो यानी कि आपको साइज में क्या बताना होता है कि इमेज कितने गुना किससे बड़ी है, तो चेक कर लेना, m का मान अगर वन से बड़ा आ जाए तो वहां पे लिख देना इमेज क्या है ऑब्जेक्ट से बड़ा है। अगर m का मान वन आ जाए तो यानी इमेज क्या है ऑब्जेक्ट से बड़ा है, यानी m निकालना पड़ेगा यहाँ पे। और अगर m का मान वन से छोटा आ जाए तो इसका उल्टा कर लीजिए, यानी कि ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा बड़ा हो जाएगा किससे, इमेज से। इतनी बातें समझ में आ गई। जब साइज क्वेश्चन कहेगा साइज निकालो, साइज मतलब कि आकार निकालो, तो वहां पे m निकालना और m निकालने के बाद चेक कर लेना इन तीनों में से कहां पे कहानी जा रही हो। बेटा पता क्या है, पोजीशन यानी कि मिरर वाले सवाल में बच्चे इनवर्ड को वैल्यू ही नहीं देते हैं। अगर यू निकालना तो यू निकाल के छोड़ देंगे, वी निकालना तो वी निकाल के छोड़ देंगे। आगे ये भी लिखा होता है इमेज डिस्टेंस निकालना तो, तो इमेज डिस्टेंस निकाल देंगे, लेकिन आगे लिखा होता है कि पोजीशन, इमेज और नेचर बताइए, इसको छोड़ ही देते हैं। अरे भैया इसके नंबर फिक्स होते हैं, ध्यान देख लीजिए, छोड़ो मत, सब कुछ करो। तो साइज का मतलब क्या होता है आपको, साइज मतलब कि एम का मान निकालना है, एम का मान इक्वल टू वन है तो बेटा हमारे पास में यहाँ बता देना कि आई ओ के बराबर होगा। एम का मान यानी कि अगर वन से बड़ा हमारे पास है तो बता देना कि इमेज बड़ी होगी, और m का मान अगर एक से छोटा तो वहां पे क्या होगा, ऑब्जेक्ट बड़ा होगा, इमेज छोटा होगा। समझ में आ गया। और जितना नंबर लिखा होगा उतना नंबर बड़ा हो जाएगा। जैसे यहाँ पे आई समझ रहे हो ना, भाई जैसे मान लो कि जितना दो गुना बड़ा होगा तो दो गुना लिख देना, चार जितना मान आ जाए उतना गुना लिख देना। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया। नेचर में क्या लिखना है, नेचर, अरे बेटा नेचर में ये लिखना होता है नेचर, पोजीशन समझ में आ गया, कहाँ लिखना है, मिरर के पहले या फिर बाहर। सही पता आ गया कि इमेज बड़ा बनना है कि ऑब्जेक्ट बनना बड़ा, यहाँ पे ये काम करेगा। नेचर मतलब प्रकृति, प्रकृति मतलब कि वर्चुअल इमेज बन रही है। प्रकृति मतलब क्या होता है बेटा, नेचर मतलब क्या होता है, प्रकृति, यानी कि जो आपकी इमेज है, यानी वो नेचर मतलब क्या होता है, प्रकृति, लिख लीजिए, यानी कि जो आपकी इमेज वो वर्चुअल बन रही है आर या फिर रियल बन रही है, क्या बन रही है, रियल। इसका मतलब बेटा ये होता है, नेचर पूछ रहा है तो नेचर में आपको रियल बताना पड़ेगा या फिर क्या बताना पड़ेगा, वर्चुअल बताना पड़ेगा। और ये कहानी आप एम से नहीं कर पाएंगे, यानी इसके लिए भी आपको एम निकालना होगा। क्यों? क्योंकि एम का मान अगर प्लस आया तो इमेज कैसी बनती है, वर्चुअल बनती है, एम का मान निकालना पड़ेगा इसके लिए भी। और अगर एम का मान माइनस आया तो कैसी बनती है हमारे पास, माइनस में क्या बनती है, रियल बनती है। यानी यहाँ पे यानी आपको भी एम का मान निकालना पड़ेगा। तो नेचर या साइज निकालने के लिए एम का मान निकालना पड़ेगा, और पोजीशन के लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा, हाँ पोजीशन के लिए क्या निकालना पड़ता है, इमेज कहाँ बन रही है, यानी पोजीशन के लिए आपको इमेज यानी कि इमेज डिस्टेंस यानी कि वी निकालना पड़ेगा। Are you getting my point? यानी पोजीशन के लिए आपको वी पता होना चाहिए, और नेचर और साइज के लिए क्या पता होना चाहिए बेटा, हमारे पास एम पता होना चाहिए। बस बेटा, यस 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 बेटा यस।
यानी यस, यानी कि अब बेटा अगर आपने इतना जितना मैंने बेसिक करा दिया, अगर आपने इतना बेसिक कर लिया, दुनिया का कोई भी Numerical आ जाए, अगर इतनी बातें जितनी बता दी आपने कर ली, तो दुनिया का कोई भी Numerical आ जाए आप हिला देंगे, खटाखट कर देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। चलो आओ, एक दो सवाल में मैं एनसीईआरटी सवाल लेके आया हूँ, एक दो सवाल में आपकी प्रैक्टिस करा देता हूँ कि ये Numerical कैसे काम कर, यानी कि ये जो ट्रिक बताई मैंने आपको जितने रूल बताए हैं ये काम करता भी है या नहीं काम करता है। तो आपकी स्क्रीन पर मैंने क्या किया है बेटा, थोड़ा सा इसको मैं थोड़ा सा आपका समय लूंगा, दो मिनट का, एक सेकंड, एक सेकंड मुझे दीजिए, आप देता हूँ। सबसे पहले डालेंगे सोल्यूशन, कुछ नहीं करना है, जो सवाल लिखा है उसको यानी पढ़ पढ़ के मैथ बनाते हुए चले जाइए। मैं तो आपको सब कुछ सराह चुका हूँ। लिखा है, लिख रहा होगा I think, दिखना चाहिए इमेज क्या है, जितना यानी क्वालिटी डाउनलोड दिखना चाहिए, बच्चों को दिखना चाहिए, एक एक क्वेश्चन दिखना चाहिए, मजा आना चाहिए। क्या लिखा है बेटा, लिखा हमारे पास में क्या बेटा, हमारे पास क्या लिखा है, एक कॉन्वेक्स मिरर आ चुका है मैदान में, आ गया, जो मैंने आपको ट्रिक बताई उसका यूज हो गया है। सबसे पहले लाइन मिल चुकी है बेटा हमारे पास, किस किसकी लाइन मिल चुकी है, लिखा हमारे पास क्या बेटा, एक कॉन्वेक्स मिरर, मुझे तो दिख रहा है एक कॉन यानी कि एक कॉन्वेक्स मिरर। अब कॉन्वेक्स मिरर यानी कि ये वाली बात, अब तुमको सारी बातें रिकैप हो जानी चाहिए। अब कॉन्वेक्स मिरर आ गया तो कॉन्वेक्स मिरर में कौन प्लस कौन मिरर यानी कि माइनस में होता है, ये सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। कॉन्वेक्स मिरर आ गया है, कॉन्वेक्स मिरर में कौन प्लस कौन माइनस होता है, ये सब रिवाइज करके लिख लो, ठीक है ना। इसका काम पड़ने वाला है, काम आ ही गया हमारे पास में। तो कह रहा कि क्या है बेटा, एक कॉन्वेक्स मिरर है, तो कॉन्वेक्स ऐसे बनता है, use for the rear view. Rear view का मतलब होता है पीछे वाली चीजों को देखने के लिए, यानी पीछे कॉन्वेक्स मिरर क्या होता है, गाड़ियों में लगाते हैं, तो गाड़ियों में क्या होता है, पीछे वाली चीज को देखने के लिए हम लगाते हैं। एक ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल मतलब होता है चार पहिए की कोई गाड़ी होगी, कार वगैरह होगी, तो कार वगैरह में क्या है बेटा, एक यानी कि कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स मिरर लगा है, जहां लेंस बोल दूं गलत बोल रहा हूं, वो मिरर है, चलिए निकल जाता है। Had a radius of curvature, इसके रेडियस ऑफ कर्वेचर, इसको घुमाएंगे ऐसे ऐसे घुमाएंगे, देखिए तो इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर दी गई, इसको ऐसे घुमा के क्या करेंगे, सर्कल पूरा करेंगे, तो यहाँ पे सी होता है, यहाँ पे बेटा पी होता है, बीच में एफ होता है, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की क्या होती दूरी, रेडियस होती। तो रेडियस कितनी हमारे पास दी गई बेटा, तीन मीटर दी गई, यानी कि तीन मीटर हमारे पास हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तीन मीटर हो जाएगा। आगे लिखा है if the bus is located, यानी कि अगर लिखा है बेटा बस क्या है, लोकेटेड यानी कि खड़ी हुई है, at five metre from this mirror, यानी कह रहा है कि अगर इस बस से, यानी कि इस, यानी सॉरी इस मिरर से एक बस बेटा हमारे पास है, बस बनाना मेरे लिए बड़ी मुश्किल बात है, आप लोग बनाएंगे इसको, यानी इससे यानी कि कह रहा कि पांच मीटर दूर हमारे पास क्या है बेटा, एक यहाँ पे बस खड़ी है, तो बस क्या हो जाएगी इसके लिए, ऑब्जेक्ट हो जाएगी, यानी कि यू के बाद कितना कह रहा है हमारे पास, पांच मीटर की बात कर रहा है, ठीक बेटा हमारे पास में खड़ी है। तो फाइंड द पोजीशन, देखिए क्या क्या निकालना है, मैंने क्या बताया अभी सब कुछ सारे वर्ड समझा के आ रहे हैं। कह रहा पोजीशन निकालो, क्या निकालो बेटा, पोजीशन निकालो, तो पोजीशन निकालेंगे। और क्या निकालना है बेटा, नेचर निकालना है। देखो नेचर वर्ड आ गया, समझ आ गया ना, बताना कि रियल बनना है कि यानी कि वो बनना है नेचर। और क्या बताना बेटा, size of image, size of image मतलब कि हमें साइज निकालना, क्या निकालना पड़ेगा, एम निकालना पड़ेगा। चलिए जितनी बातें बताया सब कुछ लिख लिया, बस सवाल शुरू कर दीजिए। आइए सबसे पहले हम क्या करेंगे, चिन्ह अप्लाई कर लेंगे। चिन्ह की कहानी मैं बता चुका हूं, कॉन्वेक्स है तो कॉन्वेक्स में यू कितना होता है, माइनस होता है। ये बेटा क्या है, आर, आर इक्वल टू हमारे पास क्या है, थ्री एम। अच्छा mirror formula मैं पिछली वीडियो में बता क्या था, mirror formula सबको आता नहीं आता है, भाई पिछली वीडियो में मैं बता के आ रहा हूँ mirror formula, ये तो मत कहना सारी पूरी कहानी, सारी कहानी बता दिया, जो मेन तो, तो बताया नहीं। mirror formula क्या होता है? mirror formula मतलब कि one upon F equal to one upon U plus का वन अपान वी, यानी कि ये क्या है, प्रकार का रिलेशन है एफ यू और वी में, है ना। और एक फॉर्मूला होता है रेडियस का, रेडियस ऑफ कर्वेचर, ये क्या होता है, टू इंटू एफ होता है, यानी फोकल लेंथ का क्या होता है, दुगना होता है। ये तो फॉर्मूला मैं पिछली वीडियो में बता के आया था, आपको समझ में आना चाहिए ना। सीरियल से देखो वीडियो तब मजा आएंगी। तो चलो आ जाओ। तो आर इक्वल टू हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, स्मॉल are लिखो या कैपिटल लिखो, तो आर इक्वल टू फॉर्मूला हमारे पास क्या है वहां देख सकते हो, यानी कि टू और गुणे कितना हमारे पास एफ है। तो यहाँ पे आर का मान कितना हो जाएगा हमारे पास, टू हो जाएगा। फोकल को दुगना करो तो रेडियस मिल जाती है, सॉरी are का मान कितना हमारे पास में बेटा, आर का मान कितना हमारे पास तीन, तो यहाँ पे तीन लिख लेंगे और यहाँ पे तीन इक्वल टू टू एफ हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको इधर भेजेंगे तीन बटे दो हो जाएगा, इक्वल टू कितना हमारे पास हो जाएगा एफ, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास में, यानी एफ इक्वल टू हो जाएगा दो से तीन को भाग करेंगे कितना हमारे पास हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा one point five, one point five दुगना करेंगे तो कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, यानी डेढ़ का दुगना करेंगे यानी कि तीन हो जाएगा। अब एफ आ गया, अब ये कौन सा यानी कि बेटा मिरर है, कॉन्वेक्स मिरर है, और कॉन्वेक्स मिरर में फोकल लेंथ क्या है बेटा, उधर है, उधर मतलब कि कैसे लेते हैं हम लोग, प्लस में लेते हैं, यानी कि इसकी वैल्यू किसमें लेंगे, प्लस। बस यार यही करना है। तो अब बेटा हमारे पास यू पता है, एफ पता है, देखिए हमें साइज निकालना है बेटा, साइज के लिए क्या चाहिए होगा, हमें एम चाहिए होगा। तो एम का फॉर्मूला हमारे पास तो एक तो आई अपान ओ होता है, एक माइनस को वी अपान ओ होता है, यू होता है। तो यार आई अपान ओ तो चांस ही नहीं, क्योंकि इसमें हाइट के बारे में कहीं बोला ही नहीं गया। हाँ डिस्टेंस निकाल सकते हैं, यूवी डिस्टेंस होता है, ये हाइट होती है, तो यानी ये फॉर्मूला यूज करेंगे। अब इस फॉर्मूले के लिए देखिए ध्यान से, यू तो पता है लेकिन वी नहीं पता, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, mirror formula लगा करके हम लोग क्या निकालेंगे, पहले वी निकालेंगे। ऐसे सोचते हैं, ऐसे सोचते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, one upon F equal to one upon U plus का वन अपान वी से क्या करेंगे, यहां से यू पता है, एफ पता है, यहां से वी निकाल लेंगे। चलो आ जाओ, तो one upon F equal to, अच्छा वन अपान एफ क्यों कर रहे हैं, एफ का मान तो पता है शायद, हाँ तो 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 एफ का मान कितना बेटा है पास में, यानी कि वन पॉइंट कितना है पास फाइव है, तो लिख लिया जाए। अच्छा तो वन अपान एफ, अच्छा एफ का मान हम यही वाला ना रख लें, एफ का मान हम यही वाला रख लेते हैं, इसको उल्टा कर लेंगे, रिसिप्रोकल हो जाएगा, पलट जाएगा। तो इसको हम थ्री बट्टे कितना लिख ले रहे हैं, दो लिख ले रहे हैं, एफ का मान इक्वल टू है ना, ये सारे मान यहाँ पे ला के रख रहे हैं। वन अपान बेटा हमारे पास में कितना है, यू, यू मान ले कितना हमारे पास मान है, यू का मान कितना हमारे पास है, माइनस का पाँच, तो यहाँ पे माइनस का पाँच लिख लिया, ठीक है ना, प्लस हमारे पास में वन अपान वी, वी क्या हमें मेटा यहाँ पे निकालना है, तो इसको ऊपर कर दें पड़ जाएगा, दो ऊपर चला जाएगा हमारे पास, तीन नीचे चला जाएगा, इक्वल टू ये हो जाएगा वन अपान माइनस का पाँच हो जाएगा, प्लस हमारे पास हो जाएगा वन अपान का वी हो जाएगा। अच्छा ध्यान देखिए, ये इस पूरे के बराबर, ये पूरा इसके बराबर, पहले ये लिख लीजिए, यानी वन अपान माइनस का पाँच प्लस का वन अपान कितना हो जाएगा we equal to हमारे पास टू बाई हो जाएगा थ्री। देखिए इसको उधर भेज दीजिए तो one upon V equal to two by three हमारे पास लिखा था, ये उधर जाएगा तो माइनस वाली चीज प्लस हो जाएगी, वन अपान फाइव हो जाएगा। समझ में आ गया, one upon V equal to multiply करेंगे, पाँच दूनी दस हो जाएगा हमारे पास, वन पान ये फाइव, ये फाइव लिखा नीचे, क्या है बेटा, फाइव है, उधर जाके प्लस फाइव हो गया, तो पाँच दूनी दस हो गया, तीन का कितना हमारे पास हो गया बेटा, तीन हो गया, और पाँच तीन कितना हमारे पास हो गया, पंद्रह हो गया। तो वन अपान वी हमारे पास जो कितना हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा दस तीन तेरह हो जाएगा, और नीचे कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। बात समझ आ गई। अब देखो ध्यान से, हमें वन अपान वी तो चाहिए नहीं, हमें तो वी चाहिए, तो दोनों को पलट लो, पलटेंगे तो हमारे पास वी ऊपर चला जाएगा और ये पंद्रह ऊपर चला जाएगा और तेरह नीचे चला आएगा। वैसे तो एक इसके नीचे भी आएगा, लेकिन एक लिखते नहीं, हटा दीजिए। तो यानी पंद्रह ऊपर चला गया हमारे पास, ये पंद्रह ऊपर चला जाएगा और तेरह ऊपर से नीचे आ गया, तो पंद्रह ऊपर चला गया, तेरह हमारे पास नीचे आ गया। तो वी का मान हमारे पास आ चुका है, किसमें आएगा बेटा, जो चीज़ जिसमें जी रहेगी, यानी कि तीन मीटर हमारे पास दिया था, था ये मीटर में सब कुछ है, तो ये भी किसमें आएगा, मीटर में आएगा। तो हो सकता है कि आंसर यानी फ्रैक्शन में आ रहा हो तो इसको डिवाइड कर लीजिए, यानी वी का मान हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, यानी कि तेरह से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे ऊपर वाले को, यानी कि पंद्रह को। कितनी बार जाएगा, तो तेरह कम कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। कितना बचेगा हमारे पास, दो बचेगा, पॉइंट लगा के जीरो बढ़ाएंगे, तेरह कम हमारे पास तेरह हो जाएगा, कितना बचेगा हमारे पास, सात बचेगा, पॉइंट लगा जीरो बढ़ा सकते हैं। तेरह पच्चीस कितना हो जाएगा हमारे पास, पैंसठ आ जाएगा, पैंसठ हो गया हमारे पास, तेरह पच्चीस पैंसठ हो गया, और यहाँ कितना बचेगा, पाँच बचेगा, पॉइंट लगा जीरो बढ़ा सकते हैं, यानी कि तेरह, अरे इतना लिख लीजिए, यानी one point one five. Sir सवाल सही लगा या गलत लगा बताओ ना सर, बताओ ना, one point one five, one point one five. Sir सवाल सही लगा गलत लगा बताओ ना। अरे बेटा बेसिक बता के आया हूँ मैं आपको भी, अभी मैं बेसिक बता के आया हूँ बेटा, अभी मैं बेसिक बता के आया हूँ। कहाँ बताया था, कहाँ बताया था, कहाँ बताया था भाई, यहाँ बताया था। मैंने क्या बताया था कि कॉन्वेक्स के लिए वी का मान हमेशा किस में आएगा, प्लस। तो अगर आपका मान कॉन्वेक्स के लिए वी का मान प्लस आया तो सवाल आपने सही लगाया, तो शायद हमारे लिए मान आपका वी यानी प्लस ही आ रहा है, यानी मान कैसा आ रहा है, प्लस ही आ रहा है। चेक करो यार, चेक करो ना, हमारे पास वी का मान कितना आप लाए, प्लस में लाए ना, कुछ नहीं तो प्लस लगाते ना, यानी सवाल आपने बिल्कुल सही लगाया। तो यानी कि हमारे पास कर दिया क्या, तो यानी कि वी का मान कितना हमारे पास में आ रहा है, प्लस में आ रहा है, कितना हमारे पास में आ रहा है, प्लस में आ रहा है। तो वी निकाल लिया, यू निकाल लिया, अब क्या निकालना हमारे पास में, यानी कि इमेज m का मान निकालना। तो m क्या होता है बेटा हमारे पास में, यानी कि m का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास में, माइनस का वी अपान का कितना होता है, यू। तो अब m इक्वल टू हमारे पास कितना हो जाएगा, एम, एम क्यों एम क्यों निकालें, क्योंकि साइज कैसे पता चलता है, एम के फॉर्मूले पता चलता है। तो m equal to we कितना हमारे पास में वन पॉइंट वन फाइव हो जाएगा, अपान यू कितना हमारे पास बेटा, यू हमारे पास कितना बेटा हमारे पास में, यू हमारे पास कितना बेटा हमारे पास में, यहाँ से देखिए ध्यान से, ये हमारे पास ये हो गया, और यू का मान कितना हमारे पास माइनस का पाँच है, तो माइनस कितना लिख लिया हमने पास, पाँच लिख लिया, माइनस पाँच, ठीक है, पाँच लिखा और ध्यान से देख लेना, यानी इसको सॉल्व करना है, यानी कि वन पॉइंट वन फाइव को सॉल्व करना है किससे, पाँच के साथ में। देखिए तो पाँच एक कम पाँच, पॉइंट पहले ले लेंगे तो पॉइंट पहले लगा लो, और यहाँ से इसको काटेंगे बेटा तो वन हो गया पाँच कम पाँच, तो यहाँ पे पॉइंट लगा लेंगे, और पाँच दूनी कितना हो जाएगा हमारे पास दस, एक बच्चे का हमारे पास हो जाएगा पंद्रह, पाँच कितना हो जाएगा हमारे पास पंद्रह, यानी एम का मान कितना हमारे पास आ गया बेटा, पॉइंट टू थ्री आ गया। वही हुई, अब यहां से आप सब बातें नहीं बता पाओगे, एम का मान कुछ नहीं तो प्लस है, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव है तो पोजीशन जरा बताओ। अच्छा एक बात बताओ, कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स अगर, सॉरी, कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स हमा-, वेक्स हमारे पास मिरर है तो इसमें इमेज कहाँ बनती है भाई, पोजीशन बताना ना। तो एक बात तो पक्का है, इमेज इसमें क्या होती है, यहाँ ही बनती है, यानी दर्पण के अंदर बनेगा। तो सबसे पहला आंसर लिखो, सबसे पहला लिखो आंसर लिखो, क्या बताना था हमें, पोजीशन बताना था। पोजीशन कहाँ बेटा, यानी कि इमेज कहाँ बनेगी आपकी, जो आपकी इमेज होगी कहाँ बनेगी, इनसाइड, चलो इसी से लिखे दे रहे हैं, यानी इनसाइड द मिरर बनेगी, इनसाइड द मिरर। पहला बता चुके हम लोग क्या, इनसाइड द मिरर, यानी पोजीशन क्या है बेटा, इनसाइड द मिरर है, इनसाइड द क्या है बेटा, मिरर है, यानी आपकी जो पोजीशन बेटा हमारे पास बन रही है वो क्या है, इनसाइड द मिरर है, पोजीशन हो गया। अब क्या है नेचर, नेचर एम का मान चेक करो, प्लस है कि माइनस में है। नेचर में क्या बताते हैं, रियल या वर्चुअल बताते हैं। एम का मान प्लस में आया है तो नेचर कैसा है बेटा, ऐसा लिखो सारे मान, तो नेचर कैसे निकालेंगे, नेचर हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस में है या माइनस में है। तो नेचर निकालने के लिए हमें पता करना पड़ेगा एम, एम प्लस है तो प्लस के लिए क्या होता है भैया, हमारे पास में रियल या वर्चुअल में ये वर्चुअल हो जाएगा भैया, वर्चुअल हो जाएगा। मजे वाली बात, कॉन्वेक्स वर्चुअल ही तो बनाता है, ये भी हो गया, दूसरा भी हो गया। तीसरा हमारे पास क्या है बेटा, साइज, यानी कि साइज ऑफ इमेज। अब साइज ऑफ इमेज के लिए एम का मान चेक करो, हमारे पास एम का मान क्या है, एम का मान हमारे पास यहाँ पे साइज निकालें, इसको जूम करके लिख लो भाई, ये जूम करके लिख लो, मैं लिखूंगा नहीं, यानी कि यहाँ पे साइज निकालने जा रहे हैं तो साइज के लिए हमें एम का मान चाहिए भैया। अब देखो एम का मान पॉइंट टू थ्री आया, क्या ये एम का मान लेस देन वन नहीं है भाई? पॉइंट टू थ्री जो है इसका मान क्या है, एक से, यानी कि एक से क्या है बेटा, यहाँ पे एक से क्या है, एक से हमारे पास एम का मान क्या है, छोटा है। तो अगर छोटा होता तो क्या होता है, जरा चर्चा करते हैं हम लोग, छोटा होता तो क्या होता है, देखो ध्यान से यहाँ पे देखो मैंने बताया था आपको, अगर एम का मान बेटा हमारे पास में क्या है, एक से छोटा है, एक से एम का मान क्या है बेटा हमारे पास में, एक से क्या है बेटा, एक से क्या है, छोटा है, तो कहानी क्या है, इमेज क्या है बेटा, यानी इमेज हमारे पास क्या है, ये इमेज ये ऑब्जेक्ट है, यानी इमेज क्या है बेटा, ऑब्जेक्ट से छोटा बनता है। इमेज क्या है बेटा, ऑब्जेक्ट से हमारे पास क्या है, छोटा है, क्या है, छोटा है, क्या है, छोटा है, यानी इमेज क्या है, ऑब्जेक्ट से क्या है बेटा, छोटा है। तो साफ साफ लिख लेंगे यहाँ पे, थोड़ा सा मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, यानी कि जो आपकी इमेज है बेटा वो इमेज क्या है, ऑब्जेक्ट छोटा है। कितने गुना छोटा है, ये एम का मान हमेशा गुना होता है, गुना मतलब टाइम्स, जब सवाल में गुना लिखा रहे टाइम्स लिखा रहे, समझ जाना एम का मान है। यानी इमेज क्या है बेटा, यानी कि पॉइंट टू थ्री पूरा लिख लेना, टाइम्स बेटा क्या है, कहाँ लिख दूं यार, जगह नहीं मिला, सवाल, अ, यहाँ लिखे दे रहे हैं, यहाँ क्वेश्चन लिखे दे रहे हैं बेटा। तीसरा आंसर यहाँ लिख रहे हैं साइज के बारे में, यानी साइज हमारे पास, यानी कि, अ, सॉरी साइज बारे में लिख रहे हैं, हाँ, तो यहाँ पे साइज बारे में लिखेंगे तो यहाँ पे क्या है बेटा, तो यहाँ पे क्या है, इमेज हमारे पास क्या है, इमेज बेटा जो हमारे पास है वो क्या है, इमेज मतलब कि, अ, इसको आई लिख लो या यू लिख लो, वैसे वी लिख-, वी लिखेंगे, वी सारी चर्चा चल रही। तो जो इमेज हमारे पास है, इमेज जो डिस्टेंस बेटा हमारे पास है वो ऑब्जेक्ट से क्या है, two point, sorry, uh, sorry, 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 यानी point, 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 point two three, two three, यानी पॉइंट टू थ्री टाइम्स जरूर लगाना। टाइम्स क्या है बेटा, छोटा है, यानी कि क्या है बेटा, छोटा है, यानी स्मॉलर है। ये सवाल देखो मैंने यहाँ पे करा दिया, कोई भी सवाल आ जाए, सारे सवाल इस तरीके से होंगे, सारे सवाल इस तरीके से होंगे, कोई भी दिक्कत नहीं, हमको सारे सवाल हो जाएंगे, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे हो ही नहीं सकती, सब कुछ इतना हो जाएगा। ले ले स्क्रीनशॉट। देखिए कुछ क्वेश्चन जैसे यहाँ पे और भी लिखे हैं, क्या ये सवाल आप नहीं कर पाएंगे, क्या ये सवाल आप नहीं कर पाएंगे, आप हंड्रेड परसेंट कर पाएंगे, कहो तो इसको उड़ा दिया जाए, उड़ा दिया जाए फटाफट। दूसरा सवाल देख लेते हैं, एक बार पानी पी लेते हैं बेटा। चलिए बेटा, तो एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे क्या करता हूँ आपके लिए और लगा देता हूँ, बड़ा आसान सवाल है, कुछ नहीं करना है, जो वैल्यू दी गई खटाखट लेते चले जा रहा हूँ हमारे पास। पहले पता क्या करो कौन सा मिरर है, तो कहीं लिखा होगा, ये क्या लिखा है पास में बेटा, कॉनकेव मिरर है। तो थोड़ा सा हिंट के लिए अपना कॉनकेव मिरर बना लिया करो, तो सब कुछ माइनस प्लस समझने में आसान हो जाएगा, क्योंकि रूल आप सीख ही चुके हैं बेटा। लिखा है ए ऑब्जेक्ट, अगर एक बात थोड़ा सा मैं आपको और बताऊं, थोड़ा सा ट्रिक और बताऊं, एक बात, एक बात और बताऊं थोड़ा सा, क्या बेटा, जब कभी सवाल में साइज वर्ड का जिक्र आ जाए, क्या जिक्र आ जाए, सर आप तो बहुत बेस बता रहे हैं बेटा, मैं चाहता हूं कि हर एक चीज जो डाउट नाम की चीज है आपके दिमाग से खत्म हो जाए हमेशा के लिए। सोल्यूशन डालो, सोल्यूशन डालो, क्या जब सवाल में बेटा साइज वर्ड आ जाए, साइज, एक साइज आता है, एक आता है डिस्टेंस, एक आता है डिस्टेंस, हिंदी में शायद आकार लिखा होता है, और ये क्या होता है हमारे पास डिस्टेंस मतलब दूरी। सुनो बेटा, जब साइज आ जाएगा तो समझ जाना वहां पे हमें आई और ओ लेना है। साइज ऑफ इमेज कहेगा तो आई ले लेंगे, साइज ऑफ ऑब्जेक्ट कहेगा तो ओ ले लेंगे। लेकिन जब डिस्टेंस की बात करेगा तो हमें आई यानी कि डिस्टेंस की बात करेगा तो हम क्या लेने हैं, हम लोग वहां पे वी और यू लेंगे, यानी कि डिस्टेंस ऑफ इमेज को वी और डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट को यू। समझ में आ गई इतनी बात, समझ में आ गया होगा, बड़ी सुंदर बात है। तो चलो आ जाओ आगे कुछ देखते हैं। लिखा है an object 4 centimetre in size, size word आ गया ना, साइज ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट की साइज मतलब कि ओ की बात कर रहा है, तो ओ कितना हमारे पास दिया गया, ऑब्जेक्ट का साइज यानी कितना हमारे पास है, 4 सेंटीमीटर है। सही है बेटा। It placed at 25 centimetre in front of the concave mirror, यानी कि कॉनकेव मिरर के पहले कोई चीज रखी है तो क्या रखा रहेगा, ऑब्जेक्ट रखा रहेगा, यानी ये यू की बात कर रहा है, तो यू हमारे पास किसकी कितनी हो जाएगी बेटा, ये यू हो जाएगा हमारे पास में कितना दिया गया है, 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर, ठीक है ना, पॉइंट बाद जीरो कोई मतलब होता नहीं, यानी कि 25 लिख लिया, सेंटीमीटर लगा लिया, क्या लगा लिया, 25 लिख लिया, सेंटीमीटर लगा लिया, ठीक है ना। और बढ़िया, concave mirror of the focal length 15 centimetre, और फोकल लेंथ कितनी हमारे पास बेटा है, 15 सेंटीमीटर हमारे पास है। अच्छा, at what distance from the mirror should a screen be placed in order to obtain sharp image, find the nature and the size of image. अब कह रहा है कि इस मिरर के आगे पीछे हम स्क्रीन आगे कहाँ लगाएं या फिर पीछे कहाँ लगाएं, यही पता करना कि स्क्रीन कहाँ लगाएं जिससे कि हम बढ़िया इमेज बना पाएं। भाई स्क्रीन वहां पे लगाओगे जहां तक इमेज जा चुके, यानी कि पहुंच चुके, यानी कि आपको इमेज की डिस्टेंस की बात कर रहा, यानी वी की बात कर रहा है इनडायरेक्टली। समझ पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं, यानी ये इनडायरेक्टली किसकी बात कर रहा है जरा बताओ। इनडायरेक्टली कह रहा है कि स्क्रीन आगे कहाँ रखें या फिर पीछे कहाँ रखें, तो इसकी मतलब क्या, इमेज यार स्क्रीन पे जाके बनती है हमारे पास, यानी वी हमारे लिए क्या है बेटा, क्वेश्चन मार्क है।
और क्या निकालना है बेटा, नेचर रियल बना या इमेज रियल बना या फिर वर्चुअल बना, ठीक है, तो वो तो हम देख के बता देंगे। लेकिन साइज आ गया तो साइज के लिए क्या निकालते हैं, साइज के लिए हम हमेशा एम निकालते हैं, तो हमें एम की आवश्यकता भी पड़ेगी। तो चलो उड़ा देते सवाल को, उड़ा दिया जाए, उड़ा दिया जाए तो शुरू उड़ा देते हैं हम लोग बेटा। अब पहले क्या करेंगे, हम चिन्ह देख लेंगे, कॉनकेव है तो कॉनकेव चिन्ह बना लिया जाए। ओ क्या होता है बेटा, कॉनकेव मतलब यानी क्या है बेटा, यानी कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है तो, तो ऊपर ही रहेगा, यानी पॉजिटिव रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। यू क्या है बेटा, हमेशा ऑब्जेक्ट यानी आगे रहेगा तो आगे लिए माइनस लेते हैं। और इसके लिए फोकल क्या होती है, यानी फोकल लेंथ यहाँ होती है, इधर आएंगे कितना हो जाएगा, इधर यानी माइनस होगा, यानी माइनस हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलो आओ सबसे पहले मैं वी नहीं पता ना, तो मिरर का फॉर्मूला लगा करके हम वी निकालते हैं। तो one upon F equal to one upon U plus का वन अपान वी. हमें क्या निकालना है, यहाँ से वी निकालना, तो पहले वी ट्रांसफर कर लो, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, तो पहले ये लिख लो वन अपान यू प्लस का one upon V, U V, U और वी से बोला हूँ, हाँ, equal to one upon F. तो ये पहले लिख लिया, ये बाद में कहते इक्वल टू साइन लगा है, ठीक है। तो वन अपान जब वी निकालेंगे यहाँ से equal to one upon F, ये प्लस में उधर जाए जाए कितना हो जाएगा वन अपान का यानी कि माइनस का, यानी कितना हो जाएगा यू हो जाएगा, ठीक। तो यानी वन अपान का v equal to one upon F कितना हमारे पास है माइनस का पंद्रह, यानी कि वी हो जाएगा माइनस का पंद्रह और ये हो जाएगा हमारे पास माइनस और, और, और ये कितना है पास में यानी कि माइनस का पच्चीस, तो ये वाला माइनस और ये वाला माइनस कितना हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा वन अपान का पच्चीस हो जाएगा। इतना कर पाओगे ना यार आप लोग, कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। तो one upon V equal to, अब शॉर्टकट लगा दें, शॉर्टकट उड़ा दें थोड़ा सा, जितना कहो आप वैसे कर दें। देखिए ये प्लस में ये माइनस में, पहले ये लिख लो, यानी कि एक बटे पच्चीस पहले लिख लो, एक बटे पच्चीस क्या करो आप पहले लिख लो, और माइनस का एक बटे पन-, ये माइनस का एक बटे पंद्रह बाद लिख लो, कोई दिक्कत है यहाँ तक। अब बेटा यहाँ से लगाने के कई तरीके हो सकते हैं, या तो आप एलसीएम ले लो या फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करो, जो तरीका हो कर लो। हम कहता क्या कर रहे हैं, हम यहाँ से करने जा रहे हैं one upon V equal to one upon five common करने जा रहे हैं, एक बटे पाँच दोनों से कॉमन कर लेंगे। कॉमन मतलब क्या होता है भाग, तो एक बटे पच्चीस से पाँच कॉमन करोगे तो यानी पाँच से भाग करोगे तो पचास पच्चीस हो जाएगा, माइनस का एक बटे हमारे पास में पंद्रह को यानी कि पाँच से भाग करो पाँच तेईस हो जाएगा पंद्रह। अब देखो छोटा हो गया हमारे पास वैल्यू, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो one upon V equal to one upon five ये हो जाएगा तीन एक कम तीन माइनस का पाँच एक कम पाँच और पाँच तीन हो जाएगा बेटा हमारे पास में पंद्रह। तो one upon V equal to ये हो जाएगा माइनस का टू और नीचे नीचे मल्टी हो जाएगा पंद्रह पच्चीस हो जाएगा हमारे पास में पचहत्तर, यानी वन अपान, अच्छा अब क्या करेंगे बेटा पलट लेंगे इसको, पचहत्तर पलटेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, नीचे वन लिखो चाहे ना लिखो, इसको पलटेंगे तो पचहत्तर ऊपर चला जाएगा। चिन्ह को कितना भी पलटो ये ऊपर ही रहता है, यानी माइनस का एक्स अपान वाई लिखो या फिर यानी कि एक्स अपान माइनस वाई लिखो, दोनों बात बराबर है, क्योंकि चिन्ह हमेशा ऊपर भागने की कोशिश करता है। तो आप ऊपर रखो उसको, तो पचहत्तर यानी सेवेंटी फाइव नीचे था ना, इसको ऊपर लेके चलेंगे हम लोग सेवेंटी फाइव, और दो कहाँ ले आए नीचे ले आए, लेकिन चिन्ह ऊपर ही रहेगा। इसको काट लेंगे बेटा, तो दो एक कम दो, दो तीन कितना हो जाएगा, दो तीन छः हो जाएगा हमारे पास, एक बच्चे को हो जाएगा पंद्रह, दो सत्ते हो जाएगा चौदह, पंद्रह, एक बच्चे का पॉइंट लगा के जोड़ दस हो जाएगा, यानी दो पंचे हो जाएगा दस, यानी कितना हो गया माइनस का, यानी कितना आ गया हमारे पास में सैंतीस दशमलव पाँच।
सैंतीस दशमलव पाँच। कह रहा था कि स्क्रीन कहाँ रखें, तो कहाँ रखना पड़ेगा बेटा, जो स्क्रीन आपको है, पहला जवाब आ चुका है, स्क्रीन माइनस में आ रहा है, इमेज माइनस में आ रही, तो आपको पता है ना इमेज माइनस में आ रही है यानी कि इमेज कैसी होगी बेटा, इमेज आपकी रियल होगी। अच्छा, इसका जवाब भी आपको यहाँ मिल गया। पूछ रहा था ना कि नेचर बताइए, नेचर कैसा है, नेचर का आंसर लिख लूँ, नेचर का आंसर लिख लूँ भाई। वी यानी कि क्या है हमारे पास में, वी माइनस में है, तो यानी इमेज पहले ही बनेगा, ये तो बता चुके थे ना, अभी एम के मान से भी निकाल देंगे, पहले ही बनेगा तो रियल यानी हमें हमारे पास क्या है, वो तो रियल ही बनेगा, क्योंकि वी का मान कितने माइनस में आ रहा है, तो यानी कि हमें क्या करना है, माइनस में आएगा तो पहले ही बनेगा और प्लस में आता तो दूसरा बनता है, अभी बेसिक में पहले बता के आ रहे हैं। तो इस यानी कि नेचर हमारे पास क्या है बेटा, इसका नेचर हमारे पास क्या है, यानी कि इमेज कैसी रियल है, और रियल है रियल, और रियल इमेज हमेशा क्या होती है बेटा, इन्वर्टेड होती है। क्या होती है, इन्वर्टेड, मतलब कि अब मैं बोल दे रहा हूं, लिख नहीं रहा हूं, मतलब कि रियल इमेज क्या होती है, रियल इमेज हमेशा क्या होती है, रियल इमेज जो बनती है बेटा वो हमेशा इन्वर्टेड होती है, इन्वर्टेड, इन्वर्टेड मतलब उल्टा होती है। मतलब मैं लिख रहा हूं, बोल रहा हूं, ध्यान सुनो, यानी स्क्रीन को मिरर से पहले सत्ताईस दशमलव सॉरी सैंतीस दशमलव पांच किसमें दिया गया है, सब कुछ सेंटीमीटर में है, यानी कि स्क्रीन को मिरर से पहले क्या करना पड़ेगा, सैंतीस दशमलव यानी कि पांच मीटर यानी कि पहले ही रखना पड़ेगा, यानी यहाँ पे कहीं यानी कि मिरर आप सॉरी स्क्रीन यानी यहाँ पे कहीं आपको लगाना पड़ेगा, कितनी दूरी पे, सैंतीस दशमलव पांच यानी दूरी पे लगाना पड़ेगा। और इमेज बनेगी कहाँ बेटा, बहुत ही नीचे जाके बनेगी, बहुत ही क्या बनेगी, नीचे जाके बनेगी, क्योंकि इन्वर्टेड बनता है। इसका जवाब मिल गया, आप लिख तो लोगे ही लोगे। अब बात आती है बेटा क्या बताइए, साइज बताइए, इमेज की साइज बताइए। तो साइज के लिए हम क्या करते हैं, एम का मान निकालते हैं, कितना होता है, माइनस का वी अपान यू, कितना होता है जरा बताओ, माइनस का वी अपान यू. साइज बताना ना भाई, कौन कौन कि, कि, किससे बड़ा है, साइज बताना है। तो यानी कि M equal to minus V कितना बेटा निकाला आपने, वी निकाला हमारे पास कितना, माइनस का यानी कि सैंतीस, थोड़ा ढंग से लेते हैं, तो वी का अपान यू, तो वी कितना निकाला, माइनस का यानी कि तीस सात सैंतीस निकाल लिया, तीस सात सैंतीस पॉइंट का फाइव लिख लिया, और अपान में कितना हमारे पास आ जाएगा यू, यू कहाँ गया बेटा हमारे पास में, यू, यू स्टार्टिंग में दिया था, यू कितना हमारे पास में माइनस का पच्चीस है, तो माइनस कितना हमारे पास आ गया ट्वेंटी फाइव, कितना आ गया हमारे पास में ट्वेंटी फाइव आ गया। समझ में आ गई बात, बहुत समय मांगी। तो एम इक्वल टू हमारे पास माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी कि सैंतीस दशमलव कितना आ गया बेटा पाँच, और यहाँ पे कितना हो जाएगा माइनस का पच्चीस हो जाएगा, माइनस प्लस यानी माइनस के ऊपर भेज दो, यानी कि ध्यान देखो तो माइनस और बगल कितना हमारे पास सैंतीस दशमलव पाँच, अब ध्यान देखो यानी कि सैंतीस दशमलव पाँच और बटन कितना रहा हमारे पास में यानी कि पच्चीस। अब इसका अब ये हमारे पास आ गया यानी पाँच। अब तो हमें ये बताओ कि अब देखो ध्यान से एम का मान कुछ भी सॉल्व करने पे आए लेकिन आया तो नेगेटिव, और एम का मान नेगेटिव किसमें होता है, जब इमेज कैसी बनती है, रियल। तो नेचर हमारे पास कितना होगा, नेचर होगा रियल, एम का मान नेगेटिव है तो इमेज कैसे बनेगी, रियल, प्लस होता कैसे बनता है, वर्चुअल बनता। अब क्या आप इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे, देखो जब सॉल्व करेंगे तो पच्चीस से कम पच्चीस, यानी ये मान है हमारा क्या है बेटा, एक से बड़ा होगा। अब एम का मान क्या है बेटा, एक से बड़ा है, तो यानी एम इक्वल टू क्या होता है, यहाँ देख लिया करो, वी अपान का यानी कितना होता है ओ, तो यानी कि यहाँ से अगर एक का मान रखे, मान लो दो आ गया हमारे पास में, तो वी समझा रहे हैं, तो यानी कि ये वी हो जाएगा इक्वल टू टू यू, यानी कि इमेज जो होगी यहाँ पे क्या होगी, बड़ी होगी किससे, यू से।
यानी कि इमेज क्या होगी, ऑब्जेक्ट से बड़ी आएगी, सब कुछ बता दिया। इमेज बड़ी होगी मतलब इनलार्ज होगी इमेज, इमेज बड़ी होगी बेटा, और नेचर रियल होगा, और यहाँ पे इमेज ऑब्जेक्ट से बड़ा होगा, और यानी जो पर्दा स्क्रीन है आपको सैंतीस दशमलव पाँच यानी कि सेंटीमीटर पहले ही रखना पड़ेगा। तो ये भी क्वेश्चन करा दिया, चाहे जो क्वेश्चन आ जाए सब कुछ आराम से कर पाएंगे। एक बार इसका निशान लेंगे, ले लिया ले लिया, बहुत बढ़िया। एक चीज मैं और आपको बता देता हूं बेटा, सुनो ध्यान से, जब सवाल में कभी भी गुना का मान दिया रहे, गुना, गुना मतलब कि टाइम्स, तो वो हमेशा आंखें बंद करके उसको किसका मान ले लेना, एम का मान। जैसे कह रहा कि दो गुना इमेज, टू टाइम्स इमेज, यानी कि एम का मान कितना ले लेंगे, टू ले लेंगे। कई कई सवाल में एम का मान दिया रहता है बेटा, मान लो कि एम का मान दिया गया है दो, और उसमें से यू का मान दिया रहेगा, मान लो यू का मान दिया गया हमारे पास, मान लो कि दिया गया पांच, तो बेटा इसमें से जब कभी वी का मान निकालना पड़ जाए ना, और एफ का मान भी दिया रहता है, मान लो कोई सवाल है जल्दी लगा रहे हैं, एक मान दिया मान लो बारह है, ऐसा मान लेते हैं, रैंडम मान लेते हैं, वैसे हो नहीं पाएगा, एम बारह कैसे हो पाएगा अगर वी इतना है, ऐसा मान लेते हैं, मान लो ये कितना है पास सात है, ऐसा कुछ रैंडम माने कुछ कान से बता रहे हैं, कान से नंबर एक सवाल नहीं लगा रहे हैं, कान से सीधा बता रहे हैं। तो बेटा अगर एम वी और एफ दिया गया और यहां से हमें वी की बात कर रहा है, एक काम करते हैं, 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 मान लो कि यह तो निकाल ही लेंगे, मान लीजिए कि ये नहीं दिया गया है, सुनो कहां से बता रहे हैं, जब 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 एम एफ केवल दिया हो, यार मैं चाहता हूं एक भी सवाल आपका ना फंसे ना, अगर एम और एफ की वैल्यू केवल दी गई है, यानी एम पता और एफ पता हो, और यहां से आपको बेटा यू और वी दोनों निकालने हो, क्या आप निकाल पाएंगे? तो यहां बच्चे कंफ्यूज जाते हैं, यानी सवाल जब हम पढ़ेंगे सवाल में केवल एम का मान पता हो और एफ का मान पता हो, तो यू भी कैसे निकालेंगे? चलो एक सवाल में समझ लेते हैं। जैसे मान लो कि एम का मान हमारे पास दो है, चिन्ह नहीं लगा रहे हैं कि कॉनकेव लिए कॉन्वेक्स लिए रियल है कि वर्चुअल है, हम क्यों समझा रहे हैं। तो आपको लगाना कैसे, अगर एम और एफ का मान दिया गया है तो एम बराबर मान लो दिया है दो, तो कैसे लगाना है, पहले एम का ये वाला फॉर्मूला लिखना है, माइनस का वी अपान का यू रख लेंगे, इतना काम कर पाएंगे, कर पाएंगे। तो एम का मान कितना हमारे पास हो जाएगा, यहाँ पे दो हो पाएगा, कर पाएंगे इतना काम, कर पाएंगे। इक्वल टू माइनस का वी अपान का कितना हो जाएगा, नीचे you, cross multiply ढकेलेंगे तो माइनस का we equal to हो जाएगा हमारे पास टू you, यानी कि we equal to हो जाएगा हमारे पास में, यानी कि माइनस का टू you. अब सुनो ध्यान से, अब एफ का मान भी दिया रहेगा, एफ का मान एम, एम और एफ दिया रहेगा ना, मान लो ये दिया हमारे पास में दस सेंटीमीटर, तो अब क्या करेंगे, अब v का मान यही वाला हम लोग क्या करेंगे सवाल में जाके रख लेंगे, यानी one upon F equal to one upon U plus का वन अपान वी. बात समझिए, तो वन अपान एफ दिया रहेगा, यहां पे रख लेंगे, मान लो कितना दिया गया हमारे पास दस, तो ये दस हो जाएगा। <coughs> चिन्ह की बात हम नहीं कर रहे हैं, equal to one upon U. अब u का मान तो पता ही नहीं ना, तो u का मान जब पता नहीं तो u को u ही रखेंगे, प्लस और v कितना आपने निकाला, मतलब माइनस में निकाला या प्लस में निकाला, हम चिन्ह की बात नहीं करेंगे, अगर कर रहे हैं तो माइनस ये वाला प्लस ये वाला, यानी माइनस हो जाएगा, माइनस को वन अपान कितना हो जाएगा टू you.
अब एक चीज बताओ, अब अगर एक ही, ये तो एक प्रकार की क्वेश्चन बन गई ना, मैथमेटिक्स आ गई। अब अगर एक ही प्रकार के यानी एक ही क्वेश्चन में अगर यू यू ही आ गया तो क्या यहाँ से यू नहीं निकल आएगा? बहुत तरीके हैं, यानी कि one upon ten equal to यहाँ से यू कॉमन कर लेना, कॉमन करेंगे यहाँ वन बचेगा, माइनस को वन अपान टू बचेगा। सॉल्व करने के बाद जितना है इसको उधर भेज देना तो यहाँ यू निकल आएगा। जैसे यू निकल आएगा, अब इस यू को मान यहाँ रख देंगे तो वी निकल आएगा। समझ आ गया? तो एम और एफ दिया रहेगा तो ऐसा अप्रोच लगाएंगे, ऐसा अप्रोच करेंगे। तो अब बेटा मैंने क्या किया, आपको इतना यानी कि समझदार बना दिया है कि इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन कर पाएंगे। अब मुझे आप बताइएगा, अब मुझे बताइएगा, पूरी वीडियो वॉच करो और मुझे बताओ क्या, क्या अभी भी आपको मिरर की प्रॉब्लम हो रही क्वेश्चन लगाने की। तो मैं क्या करूंगा, पांच दस क्वेश्चन जो सबसे कॉम्प्लिकेटेड लेकर के दिन सॉल्व करा दूंगा। वीडियो बहुत लेंथ हो जाती है तो अपलोड करने में प्रॉब्लम होती, तो इसको हम यहीं पे खत्म करते, सब कुछ करा दिया। इतना ही अगर आपने कर लिया तो सब कुछ यहाँ पे कवर हो जाएगा, सब कुछ करा दिया, सब कुछ यहीं पे मैनेज हो गया। तो अगर बेटा अगर आपको लगता है कि अभी भी मुझे प्रॉब्लम हो रही है तो मुझे कमेंट करके बताओ, सर अभी भी आप प्रैक्टिस थोड़ा वो करा दीजिए। तो आप मुझे एक बार कमेंट करो कि अगला वीडियो हम सोच रहे हैं कि आपको हम किस पे दें, रिफ्रैक्शन पे दें, यानी अपवर्तन के बारे में, हाँ अपवर्तन के बारे में पढ़ाएं, रिफ्रैक्शन के बारे में बताएं। तो मुझे अपवर्तन पढ़ाना चाहिए पहले, यानी रिफ्लेक्शन पढ़ाना चाहिए, या फिर मिरर पे कुछ क्वेश्चन दस पंद्रह क्वेश्चन लेकर के मुझे और प्रैक्टिस करानी चाहिए। Let me know in the comment section, आप मुझे बताइए। तो टाइम बहुत हो चुका है, इसी बात पे हम लोग वीडियो को ऑफ करेंगे। Thanks for watching.